वैसे guys I hope you are doing well. I am Veer, welcome to Study Lover family. तो कैसे हो मेरे दोस्तों, मैं आशा करता हूँ शानदार तरीके से आप लोग अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहे हो, अपनी सेहत, फैमिली और पढ़ाई का ध्यान काफ़ी अच्छे से रख रहे हो। बड़ी शानदार, बहुत प्यारी बात बोली गई है। पर इससे पहले आप लोगों को बोलना चाहूँगा कि हम लोग जो हैं आज की डेट में अपनी ज़िंदगी के इस नए साल के एक महीना और चार दिन कंप्लीट कर चुके हैं। तो कैसे रहे आप लोगों के ये एक महीना और चार दिन, इसके बारे में आप लोग एनालिसिस कीजिएगा और खासकर आज का दिन कैसा रहा उसके ऊपर ज़्यादा फोकस होना चाहिए। तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताना आज के दिन में क्या क्या आप लोगों का प्रोडक्टिव रहा और कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो आप लोगों ने ढंग से यूटिलाइज नहीं करी या फिर आप लोग चाहते हैं इनको हम लोगों को इंप्रूव करना है। तो ये बातें आप लोगों को पता होनी चाहिए, ठीक है। बड़ी प्यारी बात यहाँ पर बोली गई है। कई सारे लोग होते हैं कि डर उनसे काम कराता है, पर कई सारे लोग ऐसे होते हैं जो अपनी मर्जी से काम करते हैं। तो अगर आप लोगों को डर काम करने के लिए मजबूर करता है तो फिर कभी भी आप लोग अपनी लाइफ में ज़्यादातर प्रोडक्टिव नहीं हो पाओगे। आप लोग बस उतना ही प्रोडक्टिव हो पाओगे जब तक आप लोगों को डर डराएगा। तो इसलिए जिंदगी में हमेशा अपने प्लान बनाकर उनको फॉलो करना है। डर के आगे आप लोगों ने सुना होगा जीत है, पर लेकिन डर अगर थोड़ा ज़्यादा हो जाए तो इंसान को बर्बाद कर देता है। इसीलिए बोला जाता है कि हमेशा अपनी ज़िंदगी को अपने हिसाब से आप लोगों को एंजॉय करना चाहिए, डर के हिसाब से नहीं। और वो कब होगी? जब प्रॉपर प्लानिंग के साथ में आप लोग चलेंगे। बोला यही गया कि उस तरह से चलने से बचो जिस तरह से डर आपको चलाए, यानी कि डर की वजह से ये काम कर लिया, डर की वजह से वो काम कर लिया, ऐसे नहीं होना चाहिए, ठीक है। हमेशा उस तरह से काम करो, बल्कि उस तरह से चलिए जिस तरह से प्रेम आपको चलाए, यानी कि जब आप लोगों को मन करे उस काम को करने का तब करना है, ना कि किसी के डर से, किसी के भय से या फिर किसी के दबाव में कोई काम आप लोगों को करना है। वो काम आप लोग कर तो लोगे मरे मन से कि हाँ यार चलो कर लेते हैं, ये काम जिंदगी में जरूरी है, पर रियलिटी में सोचिए क्या उस काम से वो रिजल्ट आ पाएगा जो एक मनमाने बिना मनमाने काम से एक तरीके से ना एक ऐसा काम होता है कि जिसको मन लगाकर आप लोग करना है। एक इंटरेस्टिंग छोटी सी एक कहानी सुनाता हूँ, एक मिनट लूंगा ज़्यादा से ज़्यादा। उसमें क्या होता है, एक काफ़ी शानदार एक ऐसा पर्सन होता है जो कि काफ़ी शानदार डिजाइनिंग करता है, यानी कि जैसे घर बनाने वाली डिजाइनिंग होती है, वो इतने शानदार शानदार ज़िंदगी में घर बनाता है जिसकी कुछ हद नहीं है। वो इंसान जो है वो रिटायर हो रहा होता है। जब रिटायरिंग टाइम होता है उस इंसान का, तो उस टाइम पर उसके रिटायरिंग वाले डे भी दिन यहाँ पर जो उसका बॉस होता है उसको कमरे में बुलाता है और बोलता है कि यार एक इतने सारे घर शानदार शानदार इतनी सारी बिल्डिंग तुमने डिजाइन की है, लास्ट में जाते जाते एक और घर एक और बिल्डिंग डिजाइन कर दो। वो इंसान जो है बोलता है कि पूरी ज़िंदगी तो इसने मुझे चूस लिया, अब जाते जाते भी नहीं छोड़ रहा है। तो उसने क्या किया, मन माने इतनी बेमाने ढंग से उस काम को कर दिया, एक ढांचा सा बनाया, एक ठीक ठाक अपना जैसा मिलना चाहिए था, तो उस तरीके का एक घर उसने बना डाला। और रियलिटी में जब उसको बाद में पता चला कि ये क्या है, अब बाद में उसको पता चला कि ये जो घर था वो उसी के लिए बनवाया गया था, उसकी चाबी जब उसके बॉस ने उसके हाथ में थमाई तो वो उसको देखकर भौचक्का रह गया। बोला अगर सोचो उसको ये पता होता कि ये जो घर है उसको अपने लिए बनाना है तो वो उसको ज़िंदगी का सबसे बेहतरीन घर बनाता, पर लेकिन हुआ क्या, बेमाने मन से काम कर दिया तो उसने उसको सबसे एक गलत और सबसे बेकार घर की कैटेगरी में ले जाकर रख दिया। तो इसलिए कहते हैं कभी भी अपनी ड्यूटी को पोल्यूट मत करो, चाहे किसी के लिए भी क्यों ना हो, उसको हमेशा शानदार तरीके से आप लोग को एंजॉय करना है। और ये फिलोसफी आप लोगों को हमेशा लाइफ में प्रोडक्टिव बनाए रखेगी। I hope कि मेरी बात का आप लोग मतलब समझ रहे होंगे जो मैं आप लोगों से बोलना चाह रहा हूँ, ठीक है।
काफ़ी शानदार यार आज के डिस्कशन रहेगा, डिटेल में देखेगा। पीआईबी, ऑल इंडिया रेडियो, अलग अलग न्यूज़पेपर आर्टिकल जो भी इंपॉर्टेंट हो गए, Indian Express के एडिटोरियल, वो सारी चीज़ें मैं यहाँ पर कवर करने वाला हूँ। तो अच्छे से वीडियो को आप लोग एंजॉय करिएगा, ठीक है। तो टकटकी लगाकर देखना वीडियो को, पहले देख लेते हैं क्या क्या हम लोग कवर करेंगे। और जो भी मॉर्निंग में उठ रहा है उसके लिए शेड्यूल, उसके लिए सैल्यूट है, क्योंकि कई सारे बच्चे जो है मॉर्निंग में लगातार उठ रहे हैं काफ़ी अच्छे से, और कई सारे अच्छे से मॉर्निंग में अपना शेड्यूल फॉलो कर रहे हैं। तो सब के बस की बात नहीं होती है डेली शेड्यूल को फॉलो करना। अगर आप लोग अपना शेड्यूल फॉलो कर रहे हो तो शीशे के सामने खड़ा होकर एक बार को दिन में पीठ जरूर थपथपाया करो अपनी, ठीक है। और कोई नहीं तो आप लोग खुद से थपथपा सकते हैं, ठीक है। वेलकम वाली पीठ थपथपाने के लिए नहीं बोल रहा हूँ, कहता कि जा ले जा इसकी पीठ थपथपा के ले गया, ठीक है। वो डायलॉग याद है कि मुझे शाबाशी दो, तो वो वाली शाबाशी नहीं लेनी है, ओके। खुद से अपने आप को अप्रिशिएट करना है, ये बेसिक पर्पज है। आइए आज का क्या क्या डिस्कशन रहेगा एक ओवरव्यू में आप लोगों को यहाँ पर देने वाला हूँ, उसके बाद में फिर हम लोग एक एक आर्टिकल को ढंग से समझेंगे। सबसे पहले बात की जा रही है यहाँ पर किसके बारे में, एक मटेरियल है जिसको जिसको वंडर मटेरियल बोलते हैं, यानी कि चमत्कारी मटेरियल। इस मटेरियल का नाम आप लोगों को बताना है, इसकी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी प्रॉपर्टी है, चाहे इलेक्ट्रिक के बारे में बात करें चाहे इलेक्ट्रॉनिक के बारे में बात करें। अच्छा, अगर आप लोगों में से कोई यहाँ पर इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स का डिफरेंस आप लोग बता सकते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए, देखता हूं कौन बताएगा। आगे बात करते हैं इंडिया के द्वारा अभी पार्टिसिपेट किया जाना है विंटर ओलंपिक में, ठीक है। तो हमारी कंट्री का एक प्लेयर जा रहा है यहाँ पर, तो विंटर ओलंपिक में इंडिया कब से पार्टिसिपेट कर रहा है ये आप लोगों को बताना है, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। हमारी कंट्री में कौन सा ऐसा स्टेट गवर्नमेंट है जिसके द्वारा अभी ग्राफिन काफी इंपॉर्टेंट मटेरियल है, इसके ऊपर इनोवेशन सेंटर खोला गया है इस राज्य के द्वारा, इस राज्य का नाम बताना है। सिटी का भी नाम हालांकि यहाँ पर बताया गया है, तो आप लोग बताइए इसको। इसी के साथ में बात करें तो मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर के द्वारा अनाउंस किया गया है इंडिया जो है वो एक पॉजिटिव, एक पॉजिटिव और इसी के साथ में विलिंग टू इंगेज पाकिस्तान के साथ में यहाँ पर कोशिश कर रहा है कि मिलकर काम किया जाए, ताकि एक प्रोटोकॉल, प्रोटोकॉल मतलब एक तरीके का एग्रीमेंट आप लोग बोल सकते हैं जो कि इंडिया और पाकिस्तान के बीच में है, इसको बोलते हैं protocol on religious pilgrimage. Pilgrimage मतलब श्रद्धालु। तो यहाँ पर जो रिलीजन के नाम पर, धर्म के नाम पर जो प्रोटोकॉल है, एक दूसरे की कंट्री में भले ही कितने भी हम लोग एक दूसरे को जूते मारते रहे, पर लेकिन एक दूसरे की कंट्री से अगर कोई श्रद्धालु आना चाहते हैं तो उसको अप्रिशिएट, उसको सपोर्ट किया जाएगा। एक ऐसा प्रोटोकॉल आप लोग बोल सकते हैं। तो कब साइन किया गया था, ठीक है, चलिए तुक्का मारिए, ये इंदिरा गांधी के टाइम पे साइन किया गया था। मैं आप लोग कुछ यहाँ पर ईयर बताता हूँ, उनमें से एक तुक्का मारिएगा, देखता हूँ किस किसका तुक्का सही लगता है, ठीक है। तो यहाँ पर बहत्तर में हुआ था, यानी कि उन्नीस सौ बहत्तर, उन्नीस सौ तिहत्तर, उन्नीस सौ चौहत्तर या फिर उन्नीस सौ पिछहत्तर, ठीक है। तो कौन सा ईयर होगा आप लोग इसको एक तरीके से ट्राई कर कर देखिए, देखता हूँ कौन कौन से यहाँ पर अपना ट्राई करता है। रसिया के द्वारा अभी यहाँ पर यूएन सिक्योरिटी काउंसिल की प्रेसिडेंसी यहाँ पर ली जाएगी, कब से, फरवरी से, किस ईयर से ये आप लोग को बताना है। इसी के साथ में यहाँ पर अगर बात करेंगे तो बात करेंगे ब्रह्मोस के बारे में। तो ब्रह्मोस जो है अभी यहाँ पर एक कंट्री ऐसी है जो कि ब्रह्मोस को खरीदने के लिए डील साइन कर चुकी है, उस कंट्री का नाम आप लोग को बताना है, इसके बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे। ब्रह्मोस मिलकर बनाए दो रिवर के नाम पर, उनका नाम आप लोग को बताना है। फेड रिजर्व किस कंट्री का बैंक है, इसके बारे में आप लोगों को बताना है। यानी कि डिस्कशन तो यार बड़ा शानदार रहेगा, तो अच्छे से इसको अटेम्प्ट कीजिए ताकि मुझे भी इतना ही मजा आए पढ़ाने में जितना मजा आप लोग इसको एंजॉय करोगे।
वीडियो के एंड में जरूर वीडियो को देखिएगा क्योंकि कल का रिवीजन भी करेंगे। और इसका फायदा ये रहता है, अगर एक बार आप लोग 24 घंटे के अंदर अंदर चीज़ों को रिवाइज कर लेते हैं तो ये मेमोरी फॉर्मेशन का काम करता है, यानी कि लंबे समय तक चीज़ें आप लोग याद रख पाते हैं। तो अपने आप को समझो, अपनी मेमोरी को समझो, फिर जिंदगी को एंजॉय करने में मजा आएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले आप लोगों के सामने यहाँ पर एक पर्टिकुलर फेस्टिवल, इस पर्टिकुलर फेस्टिवल का नाम क्या है, इसको बोलते हैं काला घोड़ा फेस्टिवल। ठीक है, तो काला घोड़ा फेस्टिवल जो है ये 5 से लेकर 13 फरवरी तक सेलिब्रेट किया जाता है। और यहाँ पर ये बेसिकली जो मुंबई की जो रिच हिस्ट्री है उसको दिखाने का काम करते हैं, यानी कि महाराष्ट्र में यहाँ पर ये सेलिब्रेट किया जाता है। अगर कोई महाराष्ट्र वासी, मुंबई वासी यहाँ पर ये लेक्चर देख रहा है तो इस फेस्टिवल से रिलेटेड अपना एक्सपीरियंस आप लोग शेयर कर सकते हैं। देखिए, कई बार कई सारे फेस्टिवल, कई सारे स्टेट्स के नाम मैच करने के लिए आप लोगों से खासकर स्टेट पीसीएस के अंदर पूछ लिए जाते हैं। ठीक है, तो हल्का सा आइडिया अगर रखोगे तो कंफ्यूजन नहीं होगा और अच्छे से चीज़ों को भी इंजॉय आप लोग कर पाओगे। चलिए, ये महीना जो है इकोनॉमी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। बजट प्रस्तुत किया गया, आप लोगों का इकोनॉमिक सर्वे प्रस्तुत किया गया, तो ना क्यों ना कुछ इकोनॉमी से रिलेटेड ही बातों से आज का लेक्चर भी स्टार्ट करते हैं। जीएस पेपर 3 के अंदर यहाँ पर कैपिटल मार्केट मॉनेटरी पॉलिसी से रिलेटेड आप लोग इस आर्टिकल को देख सकते हैं। काफी इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। क्या इंपैक्ट पड़ता है हमारे देश के ऊपर अगर यूएसए का जो बैंक है, जिसको आप लोग यूएसए का रिजर्व बैंक बोल सकते हैं, उसका नाम है फेड रिजर्व। जैसे हमारी कंट्री में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है, ऐसे यहाँ पर यूएसए के अंदर बैंक है, उसको बोलते हैं फेड रिजर्व। तो फेड रिजर्व के द्वारा अभी सिग्नल दिए गए कि वो अपनी जो मॉनेटरी पॉलिसी है उसमें कुछ चेंज करेगा और इंटरेस्ट रेट जो है वो उसको थोड़ा बढ़ाएगा। तो इसके चलते क्या हुआ, ऑल ओवर इंडिया की मार्केट के अंदर में दिक्कतें आ गई। जैसे मैंने बताया था ना, आप लोग कई बार एक शब्द यूज करते हैं और ये कई सारे जो इकोनॉमिस्ट हैं इस शब्द को यूज करते हैं कि अगर यूएसए की जो इकोनॉमी है उसको उसको छींक आती है तो दुनिया की इकोनॉमी को जुकाम हो जाता है, ऐसा आप लोग बोल सकते हैं। आखिर क्यों है ये रीजन और क्यों इतना इन्फ्लुएंस होता है, तो डिटेल में बात करेंगे। Indian Express के अंदर काफी डिटेल में ये आर्टिकल कवर किया गया, तो समझने की कोशिश करते हैं। एक ब्लैंक पेपर लेता हूं ताकि आप लोग चीजों को अंडरस्टैंड करें, एक एक पॉइंट यहां पर समझेंगे डिटेल में। इसको डिवाइड कर लेते हैं ताकि आप लोग इसको अच्छे से अंडरस्टैंड कर सकें। इधर आप लोगों के सामने यहाँ पर इसको बोलते हैं यूएसए, और यूएसए के अंदर है उनका फेड रिजर्व, ठीक है, यानी कि उनका जो सेंट्रल बैंक है। इधर हो गया हमारी कंट्री इंडिया, और हमारा जो सेंट्रल बैंक है उसको बोलते हैं आप लोग RBI, यानी कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। तो ये दोनों जो आप लोगों को देखने को मिलेगा, किसी भी कंट्री में अगर जो इकोनॉमी यानी कि अर्थव्यवस्था को आगे लेकर चलना होता है तो यहाँ पर जो गवर्नमेंट होती है उसकी होती है फिस्कल पॉलिसी, ठीक है, और जो यहाँ पर जो बैंक होता है उसकी होती है मॉनेटरी पॉलिसी, ठीक है। तो यहाँ पर इसी तरीके से हमारे देश में आप लोगों को देखने को मिलेगी फिस्कल पॉलिसी होती है और यहाँ पर मॉनेटरी पॉलिसी होती है। तो पहले मैं आप लोगों को समझाता हूँ यहाँ पर यूएसए के अंदर में क्या मुद्दा भी देखने को मिला। यूएसए के अंदर यहाँ का जो फेडरल रिजर्व है इनके बैंक के द्वारा ये बोला गया कि आने वाले टाइम पर ये अपना इंटरेस्ट रेट जो है उसको इंक्रीज करेंगे। इंटरेस्ट रेट इंक्रीज करने का मतलब क्या है, अब यहाँ पर इनकी कंट्री की इकोनॉमी में अगर कोई इन्वेस्टमेंट करने वाला है तो उसको ज़्यादा रिटर्न यहाँ पर मिलने वाले हैं। तो जैसे इनके द्वारा ये बोला गया कि मार्च के महीने में हम लोग कुछ ऐसा करने वाले हैं तो इसी के चलते हमारी कंट्री की इकोनॉमी में खासकर स्टॉक एक्सचेंज में काफ़ी ज़्यादा गिरावट देखने को मिली उसी दिन। अब जबकि इन्होंने अभी नहीं करने की बात की गई है, ये इनके द्वारा बोला गया कि मार्च के महीने में करेंगे, यानी कि अभी हम लोग फरवरी में बैठे हुए हैं और एक महीने पहले इनके द्वारा ये बोला गया एक डेढ़ महीने बाद में ऐसा कुछ करने वाले हैं, तो हमारी कंट्री में हलचल मच गई। ऐसा क्यों हुआ? ऐसा इसलिए हुआ, मान लीजिए आप लोग अपने आप को सोचिए, एक कोई पर्सन है यहाँ पर ए, यहाँ पर ये पर्सन जो है, इस पर्सन के पास में यहाँ पर ये दस हज़ार रुपये हैं, ठीक है, इस पर्सन के हाथ में दस हज़ार रुपये हैं। अगर ये पर्सन जो है यहाँ पर इंडिया की इकोनॉमी में लगाता है तो इसको यहाँ पर दो प्रतिशत का रिटर्न मिलता है, ठीक है, पर लेकिन अगर यूएसए की इकोनॉमी में लगाता है तो इसको तीन प्रतिशत का रिटर्न मिलता है। अभी मैंने दस हज़ार लगाए यहाँ पर, सोचो यहाँ पर तीन प्रतिशत अगर बात करें आप लोग यहाँ पर थोड़ा सा इसको और बढ़ा दें अगर आप लोग, ठीक है, तो यहाँ पर दस हज़ार की जगह अगर आप लोग इसको दस करोड़ में काउंट करने लगे तो तीन प्रतिशत भी एक बहुत बड़ा अमाउंट यहाँ पर हो जाएगा और यहाँ पर दो प्रतिशत भी बहुत बड़ा अमाउंट हो जाएगा। तो इसलिए यहाँ पर क्या होगा, हमेशा जब भी कोई यहाँ पर जहाँ पर रिटर्न मिलता है तो तुरंत वहाँ पर एक कंट्री से निकालकर दूसरी कंट्री में इन्वेस्टमेंट कर दिया जाता है। और ये काम करते हैं यहाँ पर जो यहाँ पर एफ आई आई होते हैं, ठीक है, तो यानी कि जो यहाँ पर जो एफ आई आई होते हैं वो यहाँ पर ये काम करते हैं, जिनको फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर आप लोग बोलते हैं नॉर्मली, तो ये काम करते हैं। एफडीआई जो होता है जिसको आप लोग फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट बोलते हैं, वो फिक्स होते हैं, किसी भी कंट्री में जाकर प्रॉपर्टी खरीदेंगे, परमानेंट बिजनेस करेंगे, तो ये तो जैसे रहते हैं वैसे ही रहते हैं। पर लेकिन एफआईआई वाले जो होते हैं ये इसी तरह घूमते रहते हैं जैसे बिना पैंदी का लोटा, जहां पर इनको ज़्यादा मिलेगा थोड़ा सा भी रिटर्न तुरंत वहां से निकालकर दूसरी कंट्री में जाकर ये लगा देंगे। और होता यही है, जब भी यहाँ पर यूएसए जैसी इकोनॉमी में अगर आप लोगों को रिटर्न जो है वो अच्छा खासा मिलेगा तो ये तुरंत आकर यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करना स्टार्ट कर देंगे, यहाँ से पैसा निकाल कर। तो इसके चलते यहाँ पर हमारी कंट्री की इकोनॉमी में डाउनफॉल देखने को मिलेगा, क्योंकि पैसा निकल कर जाएगा और जैसे ही पैसा निकलेगा हमारी कंट्री का स्टॉक एक्सचेंज जो है वो मुंधे मुँह यहाँ पर आकर पड़ा। आप लोग बोलेंगे आखिर रिसेंटली अभी हमारी कंट्री में इतना ज़्यादा इन्वेस्टमेंट इनके द्वारा क्यों किया गया था, अब ये पैसा निकाल कर ले गए। देखिए जब कोविड नाइन्टीन चल रहा था ना, उस टाइम पर आप लोगों ने देखा होगा हमारा स्टॉक एक्सचेंज जो है वो बूम पर चल रहा था। रीजन क्या था उसका? सीधा सीधा रीजन ये था क्योंकि ये जो ऐसी ऐसी कंट्री के जो लोग हैं जिनके पास में दुनिया भर का पैसा होता है, ये ढूंढती हैं कि इमर्जिंग इकोनॉमी कौन सी है, यानी कि कौन सी ऐसी अर्थव्यवस्था है जो कि आने वाले टाइम पर काफ़ी अच्छा ग्रोथ देने वाली है। और हमारी कंट्री एक यंग जनरेशन की कंट्री है, हमारी कंट्री में ग्रोथ जो है वो काफ़ी अच्छा देखने को मिल रहा है, खासकर एशिया के अंदर में काफ़ी सारे लोग दुनिया में सेकंड मोस्ट पॉपुलस कंट्री है हमारी, तो लोगों की डिमांड तो रहेगी रहेगी, डिमांड रहेगी तो सप्लाई करना पड़ेगा, तो इकोनॉमी जो है वो आगे बढ़नी ही बढ़नी है। और फिलहाल हमारे देश में दुनिया भर के स्टार्टअप आज की डेट में खुल रहे हैं, तो उसके चलते भी चीज़ें देखने को मिल रही है कि कहीं ना कहीं हमारे देश की अर्थव्यवस्था जो है वो आने वाले टाइम पर भी अच्छी होने वाली है, तो लोग उसमें इन्वेस्टमेंट करके रखते हैं, ठीक है। यही काम पहले अगर बात करें चाइना के अंदर किया जाता था, पर अब ग्रोथ जो है वो इंडिया के अंदर अच्छा खासा देखने को मिल रहा है, तो इसलिए इंडिया के अंदर इन्वेस्टमेंट यहाँ पर निकल कर आता है। तो जैसे ही यहाँ पर इनके फेड रिजर्व के द्वारा यहाँ पर ये बातें बोलेगी, तो वैसे ही यहाँ पर पूरा पैटर्न जो है वो चेंज होता हुआ नजर आ गया। तुरंत यहाँ पर इनके द्वारा क्या किया गया कि चलकर अपने देश में इन्वेस्टमेंट करते हैं, क्योंकि उस टाइम पर इनके देश में इतना अच्छा इन्वेस्टमेंट नहीं मिल रहा था जितना अच्छा इनको हमारे देश में इन्वेस्टमेंट मिल रहा था।
तो इन्होंने क्या किया, तुरंत अपना पैसा निकालकर यहाँ पर यूएसए की मार्केट में जाकर लगा दिया। तो इसके चलते यहाँ पर चेंज होता हुआ नजर आएगा। तो ये काम कौन करते हैं, मैंने बताया अभी आप लोगों को, फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर यहाँ पर ये काम करते हैं। तो जहां पर इनको इंटरेस्ट रेट अच्छा मिला तो तुरंत वहां से निकाल कर ले गए। तो ये काफी बड़ा एक इंपैक्ट डालते हुए यहाँ पर नजर आते हैं, ठीक है। इसके चलते क्या होता है, इसके चलते ये होता है कि कहीं ना कहीं उस मार्केट की जो इकोनॉमी है उसके ऊपर इंपैक्ट पड़ता है और दूसरी जो इकोनॉमी है वो एकदम बूस्ट होती है यहाँ पर नजर आती है। तो अभी ये बोला गया कि लगभग चालीस हजार करोड़ रुपए का आउटफ्लो हमारी इकोनॉमी से हुआ। तो चालीस हजार करोड़ रुपए जो है वो काफी बड़ा अमाउंट होता है। तो ये सारा पैसा जब एकदम मार्केट से निकल कर जाएगा तो समझ सकते हैं कि मार्केट की खस्ता हालत यहाँ पर देखने को मिलेगी। तो इंपैक्ट पड़ता है काफी लार्ज स्केल पर, इससे हमारी कंट्री के रेट पर भी। जब यहाँ पर देखिए अगर किसी इंसान के पास में पैसा होता है ना तो वो यहाँ पर कई बार ऐसे ऐसे भी खर्चे कर देता है जो उसको नहीं करने होते हैं। चलो पैसा पड़ा है तो खरीद लेते हैं, पर लेकिन जब पैसा नहीं होता तो फूंक फूंक कर कदम रखता है, तो पूरी अर्थव्यवस्था जो है वो इससे हिल जाती है। ऐसा पैटर्न आप लोगों को देखने को मिलता है। तो ये पूरी ऐसी ही कंडीशन कुछ यहाँ पर देखने को मिली, ठीक है। तो ये सारी बात जो है, ये सारी बात बेसिकली टोटली इस आर्टिकल के अंदर है जो मैंने पूरा क्राम, जो मैंने पूरी कथा आप लोगों को सुनाई है। तो ये पूरी कथा आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगी, ठीक है। तो इसी के चलते यहाँ पर ये सारी बातें यहाँ पर आप लोगों को मैंने डिटेल में एक्सप्लेन कर दी, ठीक है। तो समझिएगा कोई कंफ्यूजन आप लोगों को आर्टिकल में नहीं होना चाहिए। अब कोई आप लोगों से पूछेगा कल को ऐसा कुछ क्यों हो रहा है, तो मुझे लगता है कि आप लोग उसको एक्सप्लेन कर पाओगे। येस या फिर नो बताइए जरा। बढ़ते हैं यहाँ पर नेक्स्ट आर्टिकल की ओर। ये जो आर्टिकल है आप लोग का जीएस पेपर थ्री के अंदर डिफेंस और टेक्नोलॉजी के साथ में इसको कनेक्ट कर कर आप लोग ले सकते हैं। और हाँ, एक और इंपॉर्टेंट बात, आज आप लोगों के लिए एक वीडियो बनाई है सिलेबस की वीडियो, उसमें प्रीलिम्स का सिलेबस, मेंस का सिलेबस और इसी के साथ में जो ऑप्शनल पेपर होते हैं उसके सिलेबस के बारे में मैंने आप लोगों से बात की है। तो लंबे समय तक कई सारे बच्चे बोल रहे थे कि सर सिलेबस की यहाँ पर कोई वीडियो ऐसी होनी चाहिए, तो उसको आप लोग जाकर देखना। अगर रियलिटी में आप लोग यूपीएससी को लेकर सीरियस हो तो मैं आप लोगों को बोलूंगा कि वो वीडियो आप लोगों को जरूर देखनी चाहिए, क्योंकि कम से कम आप लोगों को पता तो होना चाहिए कि आप लोग पढ़ क्या रहे हैं, कहाँ पर पढ़ रहे हैं, कितनी उसकी रिक्वायरमेंट है, क्या क्या चीज़ें हैं। तो अगर आप लोग रियलिटी में सीरियस हैं तो ही उसको देखेगा, वरना तो आप लोगों की जो गड्डी चल रही है वो चली रही है, उसमें कोई बोलने वाली बात ही नहीं है। पर लेकिन अगर कोई सीरियस है, और इसको आप लोग चेक भी कर सकते हैं, अगर आप लोग चाहते हैं ज़िंदगी में किसी ऐसे इंसान के साथ में रहना कि हाँ ये इंसान जो है वो सीरियस है और यूपीएससी की पढ़ाई जो है वो सीरियस नोट पर करेगा, तो उसके लिए आप लोग उससे बंदे से यूपीएससी का सिलेबस पूछ सकते हैं। क्योंकि अगर बात करूं सौ लोग अगर यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो चार या पांच लोग ऐसे होंगे जिनको रियलिटी में यूपीएससी के सिलेबस के बारे में पता है। आप लोग ये जरूर ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो रियलिटी में अगर सिलेबस ही नहीं पता है तो आप लोग बिल्कुल ऐसे चल रहे हैं कि आप लोग गाड़ी तो लेकर घर से चल चुके हैं, पर लेकिन आप लोग को डेस्टिनेशन नहीं पता है आप लोग कहाँ जाना है, बस जा रहे हैं उबड़ खुबड़ रोड से कहीं से भी कहीं से, तो दिक्कतें देखने को मिलेगी। तो सिलेबस को इसलिए हमेशा अपनी टेबल पर रखो, और जो भी मैं भी पढ़ाता हूँ उसको भी सिलेबस के साथ में आप लोग कंपेयर करके देखते रहा करो, लंबे समय तक चीज़ें जो हैं वो आप लोग याद रख पाओगे। ये आर्टिकल हिंदू न्यूज़पेपर के अंदर भी कवर किया गया यहाँ पर, और इसको यहाँ पर पीआईबी के द्वारा भी कवर किया गया था। हुआ क्या, अभी एक देश है जिसका नाम है फिलीपीन, ठीक है। फिलीपीन एक ऐसी कंट्री है जो कि काफी इंपॉर्टेंट कंट्री है और खासकर रस इसकी चाइना के साथ में बनती नहीं है, दोनों के बीच में झड़प कई बार देखने को मिलती है। अगर लोकेशन आप लोग देखना चाहते हैं तो अपनी प्यारी कंट्री यहाँ पर होगी और यहाँ पर आप लोग देखिए हो गया फिलीपीन, तो साउथ चाइना सी हो गया, तो यहाँ पर झड़प आप लोग काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलती है। तो फिलीपीन को कई बार चाइना यहाँ पर दबाता हुआ नजर आता है। तो इसी के चलते यहाँ पर इंडिया ने बोला फिलीपीन को, यार चाइना हर बार आता है तेरे सर पर नाच कर चला जाता है, क्यों? क्योंकि तेरे पास में मिसाइल वगैरह नहीं है। अगर कल को उसके जहाज आ रहे हैं और तेरे पास में मिसाइल है तो दाग देना एक दो, सुधर जाएगा। तो यानी कि कहने का मतलब ये, अगर सामने आप लोग के घर के पड़ोस में कोई ऐसा इंसान रहता है जिसके घर में बंदूक है, वो क्या करेगा, छत पर खड़ा होगा, उसको साफ करेगा, डेली दिखाएगा कि हाँ मेरे घर पर बंदूक है, ताकि सामने वाला इंसान जो है वो देख कर डर जाए और कल को कोई भी इंटरफेयर उसकी लाइफ में नहीं करे। तो ऐसी हरकतें करता है कई बार चाइना, उनको दबाने की कोशिश करता है जिनके पास में कुछ नहीं है, तो इसके चलते बार बार ऐसी चीज़ें देखने को मिलती है। तो उसी के बारे में यहाँ पर बात की जा रही है, इंडिया और रशिया के द्वारा बनाई गई एक मिसाइल जिसका नाम है ब्रह्मोस। तो यहाँ पर अभी फिलीपीन ने साइन किया एक एग्रीमेंट कि ये वाली मिसाइल जो है ये इंडिया से खरीदने वाले हैं। तो फिलीपीन जो है इसको अगर लेकर आ पाता है तो कल को चाइना और फिलीपीन के बीच में अगर कोई डिस्प्यूट होगा यहाँ पर साउथ चाइना सी के अंदर में, तो इंपॉर्टेंट मुद्दा यह है कि फिलीपीन भी ये बोलेगा कि हम कि अपन झुकेगा नहीं, ठीक है। तो फिलीपीन भी आप लोग को ये बोलता हुआ नजर आएगा। तो इससे फायदा क्या होगा, इससे फायदा ये होगा कि कल को चलकर यहाँ पर कहीं ना कहीं जो चाइना का दबदबा है ये इस एरिया में कम होता हुआ नजर आएगा। और ये फिलीपीन ही नहीं अकेला, और भी कई सारी कंट्री जो चाइना से परेशान हो चुकी है उन्होंने भी बोला है कि वो ब्रह्मोस मिसाइल को यहाँ पर खरीदेंगे। जैसे कि उदाहरण के तौर पर अगर बात करें इंडोनेशिया और थाईलैंड, इनके साथ में भी कई बार यहाँ पर चाइना की बनती नहीं है। तो इसलिए ये हमारे लिए काफी इंपॉर्टेंट हो गया कि हमारी कंट्री का बिजनेस बढ़ रहा है यहाँ पर। और देखिए यूएसए भी तो ऐसे ही खेल खेलता है, क्या करता है वो बिजनेस बढ़ाता है अपना दो कंट्री को लड़ाकर। तो हम लोग भी ऐसा काम कर सकते हैं कि कहीं ना कहीं हमारा फायदा अगर हो रहा है यहाँ पर, तो ये जो डील देखने को मिल रही है यहाँ पर, जिसके चलते बात करें 375 मिलियन की डील यहाँ पर की जा रही है फिलीपीन के साथ में, जो कि अपने आप में काफी बड़ा अचीवमेंट है उस देश के लिए जो कि अब तक जो है बाहर से हथियार खरीद रहा था, अब वो बेचने वाला बन गया है। और एक्सपोर्ट करने वाला जो है वो हमेशा ताकतवर देश होता है एज कंपेयर टू खरीदने वाले से। तो ब्रह्मोस मिसाइल जो है यहाँ पर ये एक ज्वाइंट वेंचर है defence research and development organisation और इसी के साथ में निपोम, ठीक है, एनपीओएम। तो यहाँ पर ये रसिया का है और ये है हमारा डीआरडीओ, जिसको आप लोगों को समझना है, ठीक है। तो डीआरडीओ और इसी के साथ में एनपीओएम, तो इनके दोनों के द्वारा मिलकर यहाँ पर ये मिसाइल जो है बनाई गई। और ये जो मिसाइल का नाम यहाँ पर रखा गया वो रखा गया दो रिवर के नाम पर, दो नदियों के नाम पर। एक है हमारी कंट्री का ब्रह्मपुत्रा रिवर और एक है यहाँ पर चाइना की, जिसको बोल, सॉरी चाइना की नहीं, यहाँ पर <laughs> रसिया की, ठीक है, मॉस्कोव रिवर, ठीक है, M O S K O V, ठीक है, के ओ वी है। तो ये आप लोगों को देखने को मिलेगी। दो स्टेज का सॉलिड प्रोपेलेंट इंजन आप लोगों को देखने को मिलेगा, जिसमें एक स्टेज लिक्विड है, ठीक है, और इसी के साथ में यहाँ पर आप लोगों को फर्स्ट स्टेज इसी के साथ में यहाँ पर नजर आएगी, और लिक्विड जो रैमजेट आप लोगों को सेकंड स्टेज यहाँ पर देखने को मिलेगा, ठीक है, सॉलिड फर्स्ट स्टेज और दूसरी आप लोग को लिक्विड नजर आएगी। मल्टी प्लेटफॉर्म से इसको लॉन्च किया जा सकता है, यानी कि धरती पर से इसको लॉन्च कर सकते हैं आप लोग, हवाई जहाज में से इसको लॉन्च कर सकते हैं और पानी के जहाज से भी आप लोग इसको लॉन्च कर सकते हैं। तो अपने ही आप में एक काफी ताकतवर वेपन हो गया यहाँ पर, अगर आप लोग इसको इस तरीके से देख पा रहे हैं कि कहीं से भी हम लोग इसको लॉन्च कर सकते हैं। इसके बारे में कुछ और इंपॉर्टेंट बात है, ये एक मल्टी कैपेबिलिटी मिसाइल है, यानी कि एक तरीके से एक्यूरेसी जो है बड़ी फाड़ू आप लोग बोल सकते हैं। ये दिन में रात में आप लोग इसको फायर कर सकते हैं, वेदर का कोई इंपैक्ट नहीं पड़ता है, बारिश हो रही है, ओले पड़ रहे हैं, हवा चल रही है, भाई साहब चीर के निकल जाएगी, नहीं चीर के निकल गई, फाड़ के निकल गई बल्लू भाई। <laughs> एक मूवी है, आप लोगों ने शायद सुना होगा, मूवी संडे मूवी है, ठीक है। तो उसमें इरफान खान रहता है और यहाँ पर अरशद वारसी रहता है। तो इरफान खान के जो गोली लग जाती है इरफान इरफान खान के जो बैक में, तो कहता है और सुना है गोली तुमको छूकर निकल गई, यार छूकर निकल गई, चीर कर निकल गई, फाड़ के निकल गई बल्लू भाई। तो वही बात है, चीर कर निकल जाती है और फाड़ के निकल जाती है। यहाँ पर वेदर का कोई इंपैक्ट नहीं पड़ता है। वरना मुझे जब मैंने इसके बारे में पढ़ा तो बॉर्डर मूवी मुझे याद आती है। हमारी एयरफोर्स इसलिए रुकी रही थी उस टाइम पर क्योंकि हमारे पास में रात को उड़ने वाले जहाज नहीं थे। पर लेकिन आज की डेट में तो ऐसा नहीं होगा ना, तुम्हारी कमजोरी का लोग फायदा उठाए इससे पहले तुमको सतर्क हो जाना चाहिए। तो फायर एंड फॉरगेट कैटेगरी में आप लोगों को ये देखने को मिलेगी, यानी कि बस छोड़ दो, इसके जात में अपने आप जहां से जाके टकराएगी, यानी कि जहां जाकर मारेगी वहीं दो किलो गोश्त निकाल लेगी, उसी को खतरनाक खत्म कर देगी। अगर बात करें ब्रह्मोस के बारे में तो ये one of fastest cruise missile है। आप लोगों को दो में डिफरेंस पता होना चाहिए यहाँ पर, एक को बोलते हैं क्रूज मिसाइल और दूसरे को बोलते हैं बेसिकली बैलिस्टिक मिसाइल, ठीक है। तो क्रूज मिसाइल क्या रहती है, जो एटमोस्फेयर होता है ना हमारा, उस एटमोस्फेयर के अंदर ही आप लोगों को नॉर्मली देखने को मिलती है क्रूज मिसाइल जो काम करती है। पर लेकिन बैलिस्टिक मिसाइल क्या करती है, ये लंबी रेस का घोड़ा होता है, पहले ये एटमोस्फेयर से बाहर जाती है और फिर एटमोस्फेयर के अंदर आती है, तब यहाँ पर ये बाहर करती है, टारगेट को हिट करती है। तो इसको यहाँ पर बैलिस्टिक मिसाइल कहते हैं। और क्रूज मिसाइल जो है <coughs> वो आप लोगों को एटमोस्फेयर के अंदर ही देखने को मिलेगी। तो ये एक बेसिक डिफरेंस आप लोग इसके बारे में याद रखिएगा, ठीक है। तो कई बार आप लोगों से क्वेश्चन भी पूछ लिए जाते हैं। तो यहाँ पर ये कैसी मिसाइल है, ये फास्टेस्ट क्रूज मिसाइल आप लोगों को देखने को मिलेगी, जो कि ऑपरेट की जा रही है, यहाँ पर डिप्लॉय की जा रही है, जो मैक 2.1 की स्पीड में, ठीक है। अभी यहाँ पर nearly three times more than the speed of sound आप लोगों को ये देखने को मिलेगी। तो इससे फायदा क्या है, इससे फायदा यह है कि आने वाले टाइम में हम लोग अगर इनको चाइना को टैकल करने के लिए दूसरी कंट्री को अगर दे पा रहे हैं तो काफी ज्यादा फायदा देखने को मिलेगा। रिसेंटली अगर अभी आप लोग बात करेंगे तो एडवांस वर्जन भी इसका देखने को मिल रहा है, इसकी रेंज बढ़ाई जा रही है। रेंज क्यों बढ़ाई जा रही है, क्योंकि हम लोग एक पर्टिकुलर ग्रुप का पार्ट है जिसको बोलते हैं एमटीसीआर, ठीक है। इसके बारे में आप लोग याद रखिएगा, इसको मिसाइल टेक्नोलॉजी कंट्रोल रिजीम बोलते हैं, ठीक है। तो ये जो क्लब है ये काफी इंपॉर्टेंट है। ये क्लब बेसिकली आप लोगों ने नाम से सुना कि मिसाइल टेक्नोलॉजी कंट्रोल, मिसाइल की टेक्नोलॉजी को कंट्रोल करने का काम करता है, और जो रेस्पॉन्सिबल इंसान है उसी के हाथ में यहाँ पर ये बेसिकली टेक्नोलॉजी होनी चाहिए, इसका मानना ये है। जैसे कि आज के डेट में आप लोगों ने देखा इंडिया जो है काफी रेस्पॉन्सिबल देश के अंदर में आता है, पर लेकिन पाकिस्तान, नॉर्थ कोरिया या फिर ईरान उसको ज्यादा रेस्पॉन्सिबल नहीं मानते हैं, तो इसलिए कई बार उनके ऊपर क्वेश्चन मार्क लगाए जाते हैं। पर हमारा देश जो है वो एक रेस्पॉन्सिबल देश के अंदर में आता है, ऐसे आप लोग समझ सकते हैं, ठीक है। तो अभी इसकी रेंज बढ़ाने की परमिशन मिल रही है कि 450 से 600 किलोमीटर की रेंज इसकी बढ़ाई जा सकती है, क्योंकि 2016 में एमटीसीआर का हम लोग ग्रुप बन चुके, इसका पार्ट, पार्ट बन चुके हैं। तो इसलिए एडवांस वर्जन भी आने वाले टाइम में आप लोगों को इसका देखने को मिलेगा, यानी कि मार्केट में ब्रह्मोस की और डिमांड बढ़ने वाली है, ऐसा आप लोग बोल सकते हैं। ब्रह्मोस मिसाइल जो है वो इनिशियली डिप्लॉय की गई थी, यहाँ पर रेंज कैप था 290, पर लेकिन अभी यहाँ पर और एक्सटेंड इसको किया जाने वाला है आने वाले टाइम में। तो हमारा प्रोडक्ट जो है वो और शानदार होगा, इसकी डिमांड और ज्यादा बढ़ेगी, तो इससे आप लोग एक अंडरस्टैंडिंग डेवलप कर सकते हैं, ठीक है। तो मिसाइल टेक्नोलॉजी जो यहाँ पर कंट्रोल रिजीम है यहाँ पर, ये एक तरीका इनफॉर्मल एक वॉलंटरी पार्टनरशिप है, जिसमें ऐसा नहीं कि सभी यहाँ पर बेसिकली पार्टिसिपेट करते हैं। यहाँ पर आप लोगों को 35 के करीब कंट्री देखने को मिलेगी।
इनका बेसिक पर्पज ये है कि प्रोलिफरेशन रोकना है, यानी कि ऐसा नहीं कि हर एक बच्चा मोहल्ले का पड़ोस का मिसाइल लिए घूम रहा है, ऐसा नहीं होना चाहिए कि चाइना की यहाँ पर बात करें कि हर एक बच्चा नहीं एक, एक तरीके से पता चला भूटान मिसाइल लेकर घूम रहा है, नेपाल मिसाइल लेकर घूम रहा है, म्यांमार मिसाइल लेकर घूम रहा है, तो वो वाली चीजें नहीं होनी चाहिए। तो इसके चलते कोशिश करता है कि यहाँ पर इसको कंट्रोल किया जा सके ताकि आगे आने वाले टाइम में यहाँ पर सारे मेंबर मिलकर इसको कंट्रोल कर सके अगर कोई ऐसी हरकतें देखने को मिल रही है तो। ये इसका बेसिक पर्पज आप लोग को ग्रुप का देखने को मिलेगा। और ये एक तरीके की यहाँ पर जो ट्रीटी है यहाँ पर एक तरीके से यहाँ पर ये साइन की गई थी स्टार्टिंग में, याद रखिएगा इसके बारे में क्वेश्चन बन सकता है। ये 1987 में ये जो ट्रीटी थी ये साइन की गई थी स्टार्टिंग में जी सेवन कंट्रीज के द्वारा, जैसे कि यूएसए हो गया, यूके हो गया, France, Germany, Canada, Italy, Japan. तो इनके द्वारा मिलकर कोशिश की गई कि कैसे ना कैसे हम लोग इसको कंट्रोल करेंगे। तो ये कंट्री आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है यहाँ पर। और इंडिया आसानी से मेंबर भी इसलिए बन गया क्योंकि यहाँ पर चाइना का दबदबा आप लोगों को देखने को नहीं मिलेगा, वरना अगर बात करें जहां पर भी चाइना है वो हमेशा इंडिया की एंट्री वहां पर रोकने की कोशिश करता है। तो चाइना की ये बदतमीजी आप लोगों ने कई बार देखी होगी। तो इंडिया जो है फिलहाल अभी यहाँ पर काम कर रहा है, तो आने वाले टाइम में और सारी चीजें आप लोगों को देखने को मिलेगी जो कि काफी इंपॉर्टेंट है। कहीं ना कहीं आप लोग ऐसा बोल सकते हैं हमारे देश को ध्यान में रखते हुए। जैसे कि डिफेंस एक्सपोर्ट के बारे में बात करें, हमारी कंट्री के द्वारा डिसाइड किया कि भाई साहब खरीद तो बहुत लिया, अब ना हम लोग बेचने वाले हैं, यानी कि इंपोर्ट बहुत कर लिया, अब हम लोग एक्सपोर्ट करने वाले हैं। तो इसमें इनके द्वारा काम किया गया। तो डिफेंस के जो एक्सपोर्ट पिलर है उसके ऊपर इनका फोकस रहेगा। तो डिफेंस में प्रोडक्शन का ये काम करेंगे। तो तीस के करीब जो इंडियन डिफेंस जो कंपनीज है यहाँ पर, वो यहाँ पर एक्सपोर्ट करने वाली है आर्म्स इक्विपमेंट आप लोगों को देखने को मिलेगा आने वाले टाइम में। कहने का मतलब यहाँ पर यह कि ओवर थर्टी इंडियन जो डिफेंस कंपनी है वो एक्सपोर्ट करेंगी आर्म इक्विपमेंट किनको, जैसे इटली हो गया, मालदीव हो गया, श्रीलंका हो गया, रसिया, फ्रांस, नेपाल, मॉरिशस, श्रीलंका, इसी के साथ में श्रीलंका, ठीक है, श्रीलंका दो बार आ गया, ठीक है, Israel, Egypt, UAE, Bhutan, Ethiopia, इसी के साथ में Saudi Arabia, Philippine, Poland, Spain और यहाँ पर चिली, ठीक है। तो ये कंट्री आप लोगों को देखने को मिलेगी। यानी कि आने वाले टाइम पर यहाँ पर आप लोगों को नजर आएगा हमारी कंट्री का जो एरिया है यहाँ पर एक्सपोर्ट का भी और दबदबा भी आप लोगों को यहाँ पर बढ़ता हुआ नजर आएगा। इंडिया के डिफेंस एक्सपोर्ट के बारे में अगर बात करें तो कई सारी चीजें आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिल सकती है। जैसे एक्सपोर्ट इंक्लूड करते हैं यहाँ पर पर्सनल प्रोटेक्टिव आइटम जो रहते हैं, ठीक है, एक नहीं ना कल को कल कहीं पर कोई बॉम्ब ब्लास्ट हो रहा है तो जो प्रोटेक्टिव आइटम आप लोगों को देखने को मिलेंगे। डिफेंस इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम रहते हैं, इंजीनियरिंग जो यहाँ पर मैकेनिकल इक्विपमेंट रहते हैं, ऑफशोर पेट्रोल विसल आप लोगों को देखने को मिलेंगे कई कंट्री के द्वारा, कई कंट्री को तो हम लोगों ने गिफ्ट भी किए हैं यहाँ पर ये, ठीक है। जो इसी के साथ में आप लोगों को देखने को मिलेंगे एडवांस लाइट जो हेलीकॉप्टर होते हैं, इसी के साथ में एवनोइक जो सूट्स होते हैं यहाँ पर, रेडियो सिस्टम और रडार। तो ये अभी हम लोग यहाँ पर लोगों को बेच रहे हैं। पहली बार यहाँ पर हम लोग मिसाइल बेच रहे हैं जैसे ब्रह्मोस जैसी मिसाइल, तो ये काफी बड़ा अचीवमेंट आप लोग इस फील्ड में बोल सकते हैं। इंडिया का डिफेंस एक्सपोर्ट जो है वो अभी भी काफ़ी कम है, कहीं काउंट करने लायक नहीं है, पर लेकिन ये ऐसी चीज़ें होती हैं कि टाइम के साथ में बढ़ती हैं, तो आगे ये सारी चीज़ें आप लोग को बढ़ती हुई नजर आएंगी। अभी यहाँ पर एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन जिसके बारे में कई बार मैंने पहले भी जिक्र किया है, इसका नाम याद रखेगा, दुनिया में कहां पर हथियार खरीदे और बेचे जा रहे हैं। आप लोगों से इसके बारे में पूछा जा सकता है कि रिपोर्ट कौन प्रस्तुत करता है, इसको बोलते हैं सिपरी, S I P R I, यानी कि Stockholm International Peace Research Institute, नाम में देख सकते हैं, पीस के बारे में रिसर्च करता है, यानी कि कौन कौन सी कंट्री जो है मिसाइल के ऊपर खर्च कर रही है, कौन कौन सी कंट्री कितना एक्सपोर्ट कर रही है, कितना इंपोर्ट कर रही है, उसके ऊपर ये स्टडी करता है और उसके बाद में बताता है कि भाई साहब गलत से डायरेक्शन में जा रहा हो, सुधर जाओ थोड़े से। इसके चलते अगर इंडिया का अकाउंट करेंगे यहाँ पर जो हम लोग ग्लोबल लेवल पर एक्सपोर्ट कर रहे हैं, ओनली 0.17% आप लोगों को देखने को मिलेगा, यानी कि ना के बराबर हम लोग बेच रहे हैं भाई साहब। अभी फिलीपींस जैसी अगर कंट्री यहाँ पर निकल कर आ रही है, खरीद रही है, और भी कई सारी कंट्री हमसे बातें कर रही हैं, तो आने वाले टाइम पर ये एरिया हमारा जो है वो बढ़ता हुआ नजर आएगा, ठीक है। और यहाँ पर बात करें रीजन क्या है यहाँ पर, एक तरीके से अगर आप लोग बात करें यहाँ पर परफॉर्मेंस इंडिया का, क्योंकि हमारी कंट्री में जो डिफेंस मिनिस्ट्री है ना अब तक उसका कोई डेडिकेटेड प्रॉपर प्लान नहीं था, ठीक है, कि एक्सपोर्ट ऐसे करना है, हम लोग खरीदने पर ही अब तक लगे हुए थे। अब यहाँ पर हम लोगों ने सोचा है कि बेचेंगे, तो एक्सपोर्ट जो है वो इंडिविजुअल कॉपरेशन पर छोड़ दिया कि यहाँ पर आज के में बात करेंगे तो हम लोग कौन कर रहा है, डीआरडीओ बस काम कर रहा है। वहां पर अलग अलग कंट्री में अगर कोई सामान बेच रहा है तो दुनिया भर के प्राइवेट प्लेयर आप लोगों को नजर आ जाएंगे, पर लेकिन हमारी कंट्री में अभी ये ऑप्शन लोगों के लिए ओपन किया जा रहा है, तो आने वाले टाइम पर ये चीजें और ज्यादा आप लोगों को बढ़ती नजर आएंगी। और बहुत बड़ा रीजन इसका चाइना का इन्फ्लुएंस है, क्योंकि चाइना बदतमीजी जो काट रहा है, तो आने वाले टाइम पर हम लोग चीजों को टैकल करेंगे। जो जो कंट्री चाइना से चिढ़ती है, ठीक है, आज की डेट में, तो उसके पास में हम लोग यहाँ पर ये चीजें प्रोवाइड करा सकते हैं। चाइना हालांकि आज की डेट में देखिए, अगर बात करें पाकिस्तान में, बांग्लादेश में, म्यांमार में अपना दबदबा बनाने की कोशिश कर रहा है हमारे पड़ोसी देश में, तो जब वो ऐसी हरकतें हमारे पड़ोस में आकर काट सकता है, तो क्या हम लोग जो भी उससे चिढ़ती हैं कंट्री उनको अपना डिफेंस माल सप्लाई नहीं कर सकते? इससे हमारे देश को फायदा देखने को मिलेगा और चाइना को टैकल करने में भी हेल्प मिलेगी। आप लोग की क्या रहे इसके बारे में आप लोग अपनी राय बता सकते हैं, ठीक है। तो आप लोग बताइए आप लोग क्या सोचते हैं इसके बारे में, सही है या फिर गलत है। फिर आगे बढ़ते हैं, आगे चीजें देखते हैं। इंपॉर्टेंट यहाँ पर क्वेश्चन आप लोगों का बन जाता है, यहाँ पर ये इंटरनेशनल रिलेशन के पॉइंट ऑफ से भी क्वेश्चन आप लोगों का बन जाएगा। और इसी के साथ में यहाँ पर इंडिया की जो रिलीजियस हिस्ट्री या फिर आप लोग एरिया ज्योग्राफी के पॉइंट ऑफ से भी यहाँ पर बात कर सकते हैं। बात की जा रही है यहाँ पर इंडिया और पाकिस्तान के रिलेशन के बारे में, और बात करेंगे रिलीजियस एक्टिविटी के बारे में। अगर संविधान के अंदर आप लोग जाओगे तो पार्ट थर्ड में आप लोगों को देखने को मिलेगा आर्टिकल 12 से लेकर आर्टिकल 35 तक ये फंडामेंटल राइट रखे गए हैं। इसमें जब आप लोग राइट टू रिलीजन के बारे में बात करते हैं तो वो आर्टिकल है आर्टिकल 25 से लेकर आर्टिकल 28 तक, उसको राइट टू रिलीजन आप लोग बोलते हैं। तो ये जो राइट टू रिलीजन का कॉन्सेप्ट यहाँ पर निकल कर आता है ये काफी इंपॉर्टेंट है, जिसके बारे में आप लोग को याद रखना है। अभी बात करें तो मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर के द्वारा अनाउंस किया गया कि पॉजिटिव और विलिंग टू इंगेज, अभी पाकिस्तान की साइड से हमारे को एक प्रपोजल मिला है कि हम लोग क्या करें इंडिया और पाकिस्तान के बीच में जो रिलीजियस अगर कोई पर्टिकुलर पर्सन जो है वो विजिट करना चाहते हैं, जैसे हमारी कंट्री में दरगाह है, ठीक है, गुरुद्वारे हैं, इसी के साथ में टेम्पल हैं। अगर पाकिस्तान में दरगाह, गुरुद्वारा, टेम्पल है तो हमारी कंट्री के लोग अगर पाकिस्तान में जाना चाहते हैं और पाकिस्तान के लोग अगर हमारी कंट्री में आना चाहते हैं तो उसी के चलते यहाँ पर इंडिया और पाकिस्तान जो है एक दूसरे के साथ में इंगेज करने वाले हैं और इंगेजमेंट करने की सोच रहे हैं। तो हिंदू के अंदर भी ये आर्टिकल कवर किया गया था न्यूज़पेपर के अंदर, और ये आर्टिकल Indian Express और पीआईबी के अंदर और अलग अलग न्यूज़पेपर के द्वारा कवर किया गया।
तो काफी इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में बात करते हैं। अगर इंडिया और पाकिस्तान से रिलीजियस एक्टिविटी के बारे में कुछ लिखने के लिए पूछा जाए तो सबसे इंपॉर्टेंट जो मुद्दा होगा वो आप लोगों को सबसे पहला पता होना चाहिए। वो सबसे इंपॉर्टेंट मुद्दा क्या है जो मैं आप लोगों को सबसे पहले बताने वाला हूं, वो है एक पर्टिकुलर प्रोटोकॉल। प्रोटोकॉल मतलब एक तरीका एग्रीमेंट आप लोग बोल सकते हैं दोनों कंट्री के बीच में, जिसके बारे में आप लोगों से क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है। तो ये एग्रीमेंट है रिलीजन के बारे में। रिलीजन के बारे में मतलब यानी कि बात करते हैं 1974 जब इंदिरा गांधी जी हमारी कंट्री में प्राइम मिनिस्टर थी, joint protocol on religious pilgrimage, यानी कि जो रिलीजन के जो श्रद्धालु हैं यहाँ पर एक दूसरी कंट्री में आते हैं तो उसके लिए यहाँ पर जॉइंट प्रोटोकॉल आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो उसी के चलते यहाँ पर हमारी कंट्री में जो भी एरिया है, खासकर जो भी आज के डेट में श्रद्धालु तीर्थ स्थान है, वहां पर जाकर काम करेंगे दोनों कंट्री मिलकर। इसी के चलते अभी काफी लंबे समय से करतारपुर कॉरिडोर जो है वो यहाँ पर बंद पड़ा हुआ था, दोनों कंट्री की साइड से रास्ते आने जाने के लिए बंद कर दिए गए थे। तो 20 महीने बाद उसको भी यहां पर ओपन करने की बात की जा रही है। देखिए इंडिया और पाकिस्तान के रिलेशन ना प्रेजेंट टाइम पर सबसे लो लेवल पर आप लोगों को देखने को मिलेंगे, पर लेकिन मुद्दा यह है कि चलो थोड़ा सा इसको अभी ओपन कर लेते हैं जैसे जैसे चीजें आगे बढ़ रही हैं यहां पर, तो उसी के बारे में यहां पर ये लोग बातें कर रहे हैं। अर्लियर इंडिया और पाकिस्तान जो है उनके द्वारा एक्सचेंज की गई थी लिस्ट ऑफ जो न्यूक्लियर इंस्टॉलेशन है। देखिए ये काफी इंपॉर्टेंट है, इंडिया और पाकिस्तान जो है यहाँ पर कितने न्यूक्लियर कहाँ कहाँ पर इंस्टॉल कर रखे हैं, एक दूसरे के साथ में लिस्ट शेयर करते हैं कि कल को चलकर कोई बदतमीजी ना काटे एक दूसरे के साथ में, ये मुद्दा देखने को मिलेगा। वैसे करतारपुर कॉरिडोर के बारे में तो आप लोगों को बताइए, पाकिस्तान के अंदर है करतारपुर साहिब और हमारी कंट्री के अंदर देखने को मिलेगा आप लोगों को डेरा बाबा नानक। तो दोनों काफी इंपॉर्टेंट रिलीजियस प्लेसेस हैं, तो उनको कनेक्ट करने के लिए एक कॉरिडोर यानी कि एक गलियारा बनाया जा रहा है। किस रिवर के ऊपर? ये रिवर है रावी रवि। तो यहाँ पर रावी रवि के ऊपर, रावी रिवर के ऊपर ये गलियारा बनाया जा रहा है ताकि आसानी से क्लियर कर कर एक दूसरी कंट्री में जा सके और आसानी से अपने काम को कंप्लीट कर सकें। तो ये काफी इंपॉर्टेंट आप लोगों को चीजें यहाँ पर देखने को मिलेगी, जिसके बारे में एक मोटा मोटा आइडिया आप लोग रख सकते हैं, ठीक है। तो बेसिक इन्फॉर्मेशन आप लोगों को यहाँ पर बता दी, कोई कंफ्यूजन अभी आप लोगों को नहीं होना चाहिए। तो दोनों कंट्री जो है कुछ प्रिंसिपल यहाँ पर फॉलो कर रहे हैं ताकि एक दूसरे की कंट्री को जो लोग हैं उनको अलाउ किया जा सके। दोनों कंट्री के बीच में कोई डिस्क्रिमिनेशन यहाँ पर नहीं होना चाहिए रिलीजियस के नाम पर कि हिंदू को अलाउ करेंगे या फिर मुस्लिम को अलाउ करेंगे, नहीं, सबको अलाउ करो यार जो आना चाहता है, ठीक है। तो लिस्ट जो है यहाँ पर एक तरीके से विजिट की जाएगी, उसको फिनिश करना है ताकि यहाँ पर एक दूसरे को यहाँ पर प्रोवाइड करा सके, इतने लोग यहाँ से आएंगे। एग्री हो चुके हैं कि यहाँ पर इस लिस्ट को और बढ़ाया जाएगा ताकि म्यूचुअल एग्रीमेंट के थ्रू चीजें आगे बढ़ सके। प्रोटोकॉल में करंटली 5 मुस्लिम हमारी कंट्री में श्राइन है और इंडिया साइड में अगर बात करेंगे 15 श्राइन है यहाँ पर। इसी के साथ में उन पाकिस्तान साइड मेजोरिटी ऑफ जो है वो गुरुद्वारा आप लोगों को देखने को मिलेंगे जहां पर विजिट करने की बात की जा रही है। मैंने बोला ना यहाँ पर जैसे दरगाह हो गए, गुरुद्वारा हो गए, तो वहां पर विजिट आप लोगों को देखने को मिलेगी। 20 पार्टी जो है उनके द्वारा अलाउ किया जाएगा विजिट करने के लिए one country to another country, और यहाँ पर ये नंबर जो है वो टाइम टू टाइम रिवाइज भी कर सकते हैं। यानी कि रटना नहीं है, बस ये है कि दोनों एक दूसरे के साथ में संबंध को बढ़ा रहे हैं और चीज़ों को आगे लेकर चल रहे हैं ताकि सही से चीज़ों को आगे लेकर चला जा सके, मेंटेन रखी जा सके सही तरीके से पैटर्न दोनों के बीच में। और विजिटर कैटेगरी वीजा भी यहाँ पर एक ट्राई किया जाएगा ताकि आगे चलकर सिचुएशन को आराम से आगे लेकर चला जा सके। देखिए पाकिस्तान क्या करता है ना, कई बार कई सारी चीज़ों का उल्लंघन करता हुआ नजर आता है, पता चला श्रद्धालु के नाम पर टेररिस्ट को भेजना स्टार्ट कर दिया, तो उसके चलते दिक्कतें देखने को मिलती है। कई बार हमारी प्लेन जो है वो हाईजैक कराए जा चुके हैं, तो बहुत उल्टी सीधी हरकतें करता है पाकिस्तान, तो इसलिए हमको थोड़ा सा संभल कर चलना पड़ता है, ठीक है। करतारपुर जो कॉरिडोर है यहाँ पर, ये डेरा बाबा डेरा जो यहाँ बेसिकली करतारपुर जो कॉरिडोर है यहाँ पर ही कनेक्ट करता है, दरबार साहिब गुरुद्वारा जो कि यहाँ पर आप लोगों को नारवाल डिस्ट्रिक्ट पाकिस्तान के अंदर देखने को मिलेगा, और डेरा बाबा नानक जो कि आप लोगों को बेसिकली गुरदासपुर यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट पंजाब के अंदर देखने को मिलेगा। तो काफी इंपॉर्टेंट रिलीजियस प्लेसेस हैं यहाँ पर ये, ठीक है, दोनों कंट्री के बीच में। और यहाँ पर जो खासकर 550वीं बर्थ एनिवर्सरी जब यहाँ पर सेलिब्रेट की गई गुरु नानक देव जी की, तो 2019 में उस टाइम पर यहाँ पर बोला गया कि दोनों को कनेक्ट हम लोग कर सकते हैं, क्योंकि ये दोनों लोकेशन जो है वो गुरु नानक देव जी से रिलेटेड है। तो खासकर सिख श्रद्धालुओं के लिए ये काफी इंपॉर्टेंट लोकेशन हो जाती है, तो इसलिए यहाँ पर इनको काफी ज्यादा अप्रिशिएट किया जा रहा है कि हम मिलकर इसके ऊपर काम करते हैं, ठीक है। तो रिलीजन के पॉइंट ऑफ से अगर बात करें इंडिया और पाकिस्तान के बीच में, कुछ पॉइंट्स आप लोग यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं, तो ये काफी इंपॉर्टेंट मुद्दा हो जाएगा। देखिए इंटरेस्टिंग बात बताऊं, अगर इंडिया और पाकिस्तान आज के डेट में मिलकर काम करने लगे ना भाई साहब, इतना सारा व्यापार कर सकते हैं जिसकी कुछ हद नहीं है। आज के डेट में दिक्कत पता है क्या होती है, सोचकर भी कई बार मुझे अफसोस होता है, यहाँ से अगर कल को हमारे देश में कुछ आना है तो पहले वो प्रोडक्ट जाएगा कहाँ पर, या तो जाएगा यहाँ पर वो यूएई, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स, ठीक है, दुबई जाएगा वहाँ से, और फिर यहाँ पर आप लोगों को देखा है पाकिस्तान में मिलेगा। पाकिस्तान से हमारे देश में कुछ आएगा तो पहले यहाँ जाएगा फिर आएगा। सोचो यहाँ पर एक दूसरे में छलांग मारकर एक दूसरी कंट्री में हम लोग जा सकते हैं, पर लेकिन बदतमीजी इतनी काटी जाती है पाकिस्तान के द्वारा जिसकी वजह से इशू देखने को मिलता है, ठीक है। वरना इंडिया एक ऐसा देश है जो कि दुश्मनों की भी हेल्प करता है, और पाकिस्तान तो वो कहते हैं कि इंडिया का ही बच्चा है, तो यहाँ पर इंडिया से ही निकाल कर उसको बनाया गया है। तो सोचो अगर दोनों एक दूसरे के साथ में मिलकर काम करेंगे तो किस लेवल पर एक दूसरे के साथ में व्यापार कर सकते हैं। पर वही है कि कई बार फिर बोलने में हालांकि बुरा लगता है कि कुत्ते की पूंछ कितने भी दूर मुल्क में रखो, निकालोगे तो टेढ़ी की टेढ़ी निकलेगी, तो वो वाली बात है। और जब मैं ऐसी बातें बोलता हूँ पाकिस्तान की गवर्नमेंट या फिर पाकिस्तान में जो स्टैब्लिशमेंट है उसके लिए बोलता हूँ, लोग दोनों कंट्री में एक जैसे ही हैं यार, उनको उनके उनका क्या गलती है उसमें, जब यहाँ पर गवर्नमेंट ही ऐसी है उसमें क्या कर लेंगे वो बेचारे, ठीक है। तो इसके बारे में थोड़ा सा आइडिया रखेगा। आगे चलते हैं, यहाँ पर जीएस पेपर 3 के बारे में यहाँ पर बात की जा रही है और साइंस एंड टेक्नोलॉजी के साथ में आप लोग इसको कनेक्ट कर सकते हैं। क्वेश्चन क्या है यहाँ पर, क्वेश्चन बात की जा रही है ग्रेफीन के बारे में। तो काफी इंपॉर्टेंट ये एक मटेरियल आप लोगों को देखने को मिलेगा। केरला गवर्नमेंट के द्वारा अभी फर्स्ट जो यहाँ पर ग्राफीन इनोवेशन सेंटर बनाने की बात की जा रही है त्रिशूर केरला के अंदर में, जो कि लगभग चौरासी, जो कि यहाँ पर चौरासी नहीं सॉरी छियासी यानी कि 86 करोड़ रुपए का यहाँ पर बनाया जाएगा। अब मुझे लगा यार बड़ी बढ़िया बात कर रहा है, केरला बड़े पैसे दे रहा है बनाने के लिए <laughs> तो यहाँ पर, पर लेकिन ऐसा कुछ था नहीं, समझेंगे इसके बारे में। ये Indian Express के द्वारा काफी डिटेल में कवर किया गया था आर्टिकल कि एक इनोवेशन सेंटर बनना है ग्राफीन के फील्ड में। आखिर क्यों ऐसी जरूरत पड़ गई यहाँ पर, क्या है ये मटेरियल, जानेंगे इसके बारे में। ये ज्वाइंट वेंचर है यहाँ पर जो digital university of Kerala, centre for material for electronics technology और इसी के साथ में टाटा स्टील, जो यहाँ पर टाटा स्टील लिमिटेड ये मिलकर काम कर रहे हैं इस प्रोडक्ट को बनाने के लिए। अभी रिसेंटली ग्राफीन जो है वो काफी ज्यादा न्यूज में आ गया था, जब यहाँ पर अभी जो रिसर्चर थे यहाँ पर, जो यहाँ पर सिटी यूनिवर्सिटी हांगकांग के, उनके द्वारा ग्राफीन का मास्क बनाया गया और बोला कि ये कोरोना वायरस को एक तरीके से इनएक्टिवेट कर सकते हैं। यानी कि अगर आप लोगों ने यहाँ पर ये मास्क लगा लिया ग्राफीन का, तो कोरोना वायरस, जो कोरोना वायरस जो है वो यहाँ पर आप लोग खत्म कर सकते हैं इसको, ठीक है। तो ऐसा कुछ यहाँ पर देखने को मिलेगा, उसको इनएक्टिवेट किया जा सकता है। तो है ना इनोवेटिव तरीका। तो इसी के चलते यहाँ पर ये काफी ज्यादा न्यूज में आ गया था और बोला कि सही प्रोडक्ट है यार, इसके ऊपर काम किया जाना चाहिए। तो इंडिया में भी इसके ऊपर काम करना स्टार्ट कर दिया। पर इंटरेस्टिंग बात क्या है, जो छियासी करोड़ रुपए यहाँ पर दिए जा रहे हैं उसमें से उनचास करोड़ रुपए जो है यहाँ पर ये सेंट्रल गवर्नमेंट दे रही है और प्राइवेट यानी कि जैसे टाटा स्टील काम कर रहे हैं तो लगभग ग्यारह करोड़ रुपए यहाँ पर उनसे निकल कर आ रहे हैं। तो फिर बोलेंगे केरला क्या कर रहा है, तो केरला मजे ले रहे हैं, मतलब केरला बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर ढांचा प्रोवाइड करा रहा है ताकि यहाँ पर प्रोजेक्ट लगाया जा सके, जमीन वगैरह और वो सब चीजें। तो इसके चलते आप लोगों को देखने को मिलेगा सेंटर काफी बड़ा हेल्प करने वाला है आने वाले टाइम में। ग्राफीन में अगर कोई प्रोडक्ट को डेवलप करना चाहता है तो इसमें इन्वेस्टमेंट किया जा सकता है। और इसी के साथ में जो प्रोजेक्ट है यहाँ पर वो वो मेजर साइंटिफिक रिसर्च के भी फील्ड में हम लोग काम कर सकते हैं। देखिए हमारे देश में उससे सबसे बड़ी प्रॉब्लम पता है क्या देखने को मिलती थी भाई साहब, हम ऐसा था कि हम लोग चाहते थे कि हमें कुछ करना ना पड़े और सारी चीजें हमें बने बनाई मिल जाए। जैसे नहीं घर पर आप लोग कई बार सोचते हैं, अगर घर वाले आप लोगों को बोले कि बेटा चल चाय तो बना ला कम से कम, तो आप लोगों को उसमें भी ना नाक में दर्द होता है, आप लोग एक कान में दर्द होता है सुनकर कि ऐसा कैसे बोल दिया। पर लेकिन रियलिटी में अगर खुद से अपना काम करना जानोगे तो चीजें सही से चलेंगी। हमारे देश में ये प्रॉब्लम पहले से ही थी, रिसर्च और डेवलपमेंट पे कुछ खर्चा नहीं करना है, बने बनाए प्रोडक्ट बाहर से लेकर आने हैं, आखिर खर्चा करना ही क्या जब बने बनाए मिल रहे हैं। अब दिक्कत कब हो गई, दिक्कत तब हो गई चाइना के अंदर कोविड नाइन्टीन की वजह से लॉकडाउन लग गया, चाइना की बदतमीजी के चलते चलते कई सारे प्रोडक्ट हम लोगों को बेसिकली रोकने पड़े। तो जब ऐसे इशू यहाँ पर सामने निकल कर आए तो हम लोग को ये सारी बदतमीजी समझ में आई, तब हम लोगों ने काम करना स्टार्ट किया। तो यानी कि पहले से अगर सुधर जाते तो ऐसी इरिटेशन है देखने को मिलती, पर लेकिन फिर भी आप लोग समझ सकते हैं। केरला ह्यूमन रिसोर्स कैपिटल के बारे में बात करें तो यहाँ पर काफी लार्ज स्केल पर हमारी कंट्री से जो हम लोग काम करते हैं यहाँ पर अगर बात करें तो इफेक्टिवली हम लोग केरला में यहाँ पर चीजों को इंक्रीज कर पाएंगे और नॉलेज बेस्ड इकोनॉमी में काम कर पाएंगे। तो आने वाले टाइम में हमारी कंट्री में काफी ज्यादा प्रोडक्टिव चीजें आप लोगों को देखने को मिलने वाली हैं। ग्राफीन एक ऐसा मटेरियल है जिसको नॉर्मली यहाँ पर वंडर मटेरियल बोलते हैं, क्योंकि काफी एक्स्ट्राऑर्डिनरी यहाँ पर आप लोगों को इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स प्रॉपर्टी आप लोगों को देखने को मिलेगी, ठीक है। जैसे इलेक्ट्रिकल के बारे में अगर आप लोग बात करें, जैसे ट्रांसफार्मर वगैरह हो गया, जो बड़े बड़े इक्विपमेंट होते हैं, ठीक है, इनसे रिलेटेड आप लोग नॉर्मली एक समझाने के तौर पर बोल रहा हूँ। इलेक्ट्रॉनिक्स क्या होता है, जैसे कि आप लोग आज के में ट्रांजिस्टर के बारे में बात करेंगे, ठीक है, उस तरीके से आप लोग नॉर्मली बोल सकते हैं। एक लेमैन भाषा में नहीं बोलते हैं कि एक छोटे कंपोनेंट है जो बेसिकली जो काफी माइन्यूट लेवल पर आप लोग यूज करते हैं और एक बड़े कंपोनेंट आप लोग को देखने को मिलेंगे। या फिर पढ़े लिखे लोगों की डेफिनेशन के बारे में अगर आप लोगों से बात करें, जो इलेक्ट्रिकल है वो बेसिकली एक तरीके से आप लोग बोल सकते हैं, उनमें बोलते हैं कि इलेक्ट्रिकल पावर और चार्ज, तो उसमें वो डील करते हैं। तो वहां पर इलेक्ट्रिकल आप लोगों को देखने को मिलेगा, यानी कि एक तरीके से जो इलेक्ट्रिकल है वो फ्लो ऑफ चार्ज या फिर पावर के बारे में बात करते हैं। पर लेकिन जब बात करते हैं इलेक्ट्रॉनिक्स में, वो फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन के बारे में बात करते हैं, ठीक है। तो फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन जो देखने को मिलेगा, बेसिक अगर थ्योरी के बारे में आप लोगों से बात करूं, जो ग्राफीन है उसके द्वारा क्या किया गया, काफी बड़ा काम किया गया। एक indium, I N D I U M, indium करके यहां पर एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट था जो कि काफी ज्यादा महंगा हुआ करता था, जो कि ऑर्गेनिक जो लाइट एमिटिंग डायोड है उसमें यूज किया जाता था, उसको रिप्लेस कर दिया गया ग्राफीन से। तो स्मार्टफोन जो स्टडीज इससे रिलेटेड जो भी चीज़ें यहाँ पर देखने को मिलेगी। तो यहाँ पर स्मार्टफोन में अगर चीज़ें सोचिए आप लोग, यहाँ पर जो स्क्रीन वगैरह है तो यहाँ पर अगर उसमें यहाँ पर अब हम लोग ग्रेफिन यूज़ करें जो काफ़ी सस्ता भी है, तो ग्रेफिन ने क्या किया, काफ़ी एडिशनल चीज़ें यहाँ पर ला दी। एक तो यहाँ पर एंटी कोरिजन आप लोगों को कोटिंग और पेंटिंग देखने को मिलेगी, ठीक है, पेंट्स जो होते हैं, ठीक है। इफिशियंसी आप लोगों को देखने को मिलेगी काफ़ी ज़्यादा, faster efficient electron flexible display, इसी के साथ में जो इफिशियंट सोलर पैनल और इसी के साथ में fast DNA sequencing, drug delivery, इतने सारे काम कर दिए, इसलिए इसको वंडर मटेरियल के नाम से हम लोग जानने लगे। तो इससे एक अंदाजा आप लोग लगा सकते हैं कि ग्रेफीन का कितना ज्यादा फायदा है और आने वाले टाइम में जो भी इसमें इन्वेस्टमेंट कर रहा है, रिसर्च और डेवलपमेंट कर रहा है, काफी ज्यादा फायदा देखने को मिलेगा। तो हेक्सागोनल यहां पर ये एक का कार्बन एटम जो अरेंज किए जाते हैं, हेक्सागोनल के बारे में नॉर्मली आप लोग बोले तो यहाँ पर आप लोगों को छह लेयर इस तरीके से देखने को मिलेगी। बेंजीन नहीं बोलते हैं जैसे आप लोग, ठीक है। तो बिल्डिंग ब्लॉक आप लोगों को रिमार्केबल काफी इंपॉर्टेंट ये सब्सटेंस है, काफी ज्यादा फ्लेक्सिबल आप लोगों को देखने को मिलेगा, ट्रांसपेरेंट है और काफी स्ट्रॉन्ग भी यहाँ पर आप लोगों को नजर आएगा। तो इसलिए यहाँ पर इसको ऑल्टरनेटिव के तरीके से देखे जाने लगा कई प्रोडक्ट के, और इसको यूज भी किया जा रहा है काफी लार्ज स्केल पर। तो ऐसे प्रोडक्ट का होना बनता है। सोचो कल को यहाँ पर ऐसा कोई मास्क निकल कर आ रहा है कि कोरोना वायरस को यहाँ पर अगर लगा लो तो कोरोना वायरस की हिम्मत ही नहीं है कि इसको क्रॉस कर सके, तो हो गई ना बड़ी बात यहाँ पर। तो इस तरीके से आप लोग चीजों को अंडरस्टैंड कर सकते हैं। ये जो आर्टिकल है इसका एक एडवांस वर्जन भी, भी आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा। इंटरनेशनल रिलेशन के पॉइंट ऑफ से भी आप लोग इसको काउंट कर सकते हैं। इंडिया और चाइना के बीच में बात करूंगा और अभी यहाँ पर बात करें इंडिया और बेसिकली चाइना और दुनिया के बीच में। अभी चाइना के अंदर जो है अभी रिसेंटली जो स्टार्ट हुए हैं उनको बोलते हैं विंटर ओलंपिक। तो विंटर ओलंपिक यहाँ पर स्टार्ट हुए हैं। तो पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर, रशिया के प्रेसिडेंट जो है और पांच प्रेसिडेंट जो है सेंट्रल एशियन, वो चाइना पहुंच गए। यानी कि वही लोग चाइना पहुंचे हैं जो लोग रियलिटी में चाइना के काफी ज्यादा इन्फ्लुएंस में रहते हैं। इसके अलावा कोई भी इंसान जो है वो यहां पर आज की डेट में चाइना नहीं पहुंचा है। यानी कि इन विंटर ओलंपिक को यहां पर फेल करार दे दिया गया है जब से यूएसए के द्वारा बोला कि बाइकआउट करेंगे चाइना के अंदर अगर विंटर ओलंपिक है उसमें कोई नहीं जाएगा। रीजन क्या है, चाइना के अंदर एक रीजन है जिसको बोलते हैं जिंगजियांग रीजन। वो रीजन ऐसा है जहां पर ये क्या करते हैं, बेसिकली ह्यूमन राइट का हनन करते हैं। वहां वो मुस्लिम माइनॉरिटी कम्युनिटी रहती है और वहां पर उनके ऊपर काफी अत्याचार चाइना के अंदर किए जाते हैं, उनको उठाकर ले जाते हैं कई बार, उनके ऊपर ये माना जाता है कई बार तो उल्टे सीधे एक्सपेरिमेंट भी ये लोग करते हैं। बहुत सारे इशूज आप लोगों को वहां पर देखने को मिलेंगे। तो आज की डेट में चाइना की बदतमीजी जो है वो दर क्रॉस कर चुकी है यहाँ पर। तो इसके चलते यहाँ पर कई सारे इशू सामने निकल कर आते हैं। तो बेसिक बात है आप लोग यहाँ पर समझ सकते हैं, चाइना जो है वो आज की डेट में यहाँ पर ह्यूमन राइट का हनन वहां पर कर रहा है। तो यूएसए बोल रहा है एक तो हांगकांग में चाइना उल्टी सीधी हरकतें कर रहा है, दूसरा जिंगजियांग वाले रीजन में उल्टी सीधी हरकतें कर रहा है। इन दोनों चीजों को ध्यान में रखते हुए अभी यहां पर यह बात की गई है कि आने वाले टाइम में हम लोग क्या करेंगे, टैकल करने के लिए सिचुएशन को सीधा सीधा ये बोला जा रहा है यहां पर कि यहां पर जो इसके जो गेम है उसको हम लोग एक तरीके से बाइकआउट कर देंगे। खेल खेलने के लिए प्लेयर जाएंगे पर लेकिन एडमिनिस्ट्रेशन नहीं जाएगा जो उनके साथ में जाता है।
इनकी जो क्लोजिंग और जो ओपनिंग सेरेमनी में, ठीक है। तो इसके चलते यहाँ पर ये चीज़ देखने को मिली। रसिया प्रेसिडेंट जो है वो डिस्कस कर रहे हैं यहाँ पर आज के डेट में यूक्रेन के साथ में जो क्राइसिस चल रहा है, ठीक है, चाइना के प्रेसिडेंट के साथ में, क्योंकि दोनों परमानेंट मेंबर हैं। अगर यूएन के बारे में बात करें, यूनाइटेड नेशन के बारे में, तो इंपॉर्टेंस इसकी काफी ज्यादा बढ़ जाती है। चाइना जो है उसके काफी क्लोज रिलेशन है रसिया के साथ में, दोनों आज के डेट में एक दूसरे को लंगोटिया यार की तरीके से देखते हैं, तो ये काफी इंपॉर्टेंट है यहाँ पर। और इसी के साथ में अगर बात करें यूक्रेन से रिलेटेड, तो रसिया जो है वो काफी ज्यादा बॉर्डर टच कर रहा है बेसिकली यूक्रेन के साथ में, और यूक्रेन को अपने कंट्रोल में लेने की कोशिश कर रहे हैं नाटो, ठीक है। तो उसी के चलते काफी ज्यादा यहाँ पर ये आर्टिकल न्यूज में आ गया है। तो बेसिक इन्फॉर्मेशन तो देखिए आप लोगों को पता ही होगी, इसके बारे में कई बार मैं डिस्कस कर चुका हूं, फिर भी एक ओवरव्यू मैं आप लोगों को यहाँ पर दूंगा जिससे कि आप लोग अच्छे से अंडरस्टैंड कर सकें। अभी रिसेंटली पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर क्यों पहुंचते हैं, तो पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर पहुंचे कटोरा लेकर, क्यों? क्योंकि उनके पास में आज के डेट में पैसा नहीं है, तो वहां पर जाकर उनको इन्वेस्टमेंट मिलेगा। चाइना बोलेगा पहले ही 10 से 11 बिलियन लिए बैठा है, पता नहीं यार ये देगा नहीं देगा, क्योंकि चाइना मनी माइंडेड लोग हैं, ठीक है। तो वहां पर वो अपने बाप को भी फ्री में पैसा नहीं देते हैं, दूसरों को तो क्या देंगे। तो पाकिस्तान के जो प्राइम मिनिस्टर हैं उनके द्वारा डिस्कस किया जा रहा है यहाँ पर कि इन्वेस्टमेंट किया जाएगा यहाँ पर काफी अच्छे लेवल पर। और चाइना पाकिस्तान जो इकोनॉमिक कॉरिडोर है यहाँ पर, जो कि काफी लंबे समय से अभी यहाँ पर दिक्कत में चल रहा था, और वहां पर अभी रिसेंटली यहाँ पर जो पाकिस्तान में टेररिस्ट एक्टिविटी है उसकी वजह से भी काम नहीं चल पा रहा था, बहुत सारे इश्यूज देखने को मिल रहे थे। तो उसमें कंस्ट्रक्शन में जो भी यहाँ पर आगे आने वाले टाइम में काम किया जाएगा, और इसी के साथ में पाकिस्तान स्पेस सेंटर भी बनाने की बात की जा रही है। तो चाइना बहुत ही लार्ज स्केल पर पाकिस्तान को सपोर्ट यहाँ पर कर रहा है। देखिए हमने ना जो भी अपने देश में काम किया ना, हम लोगों ने अपने बूते पर काम किया है, अपनी हिम्मत से काम किया है। पर लेकिन यहाँ पर पाकिस्तान क्या करता है, अगर न्यूक्लियर वेपन के बारे में बात करें तो टेक्नोलॉजी चोरी कर कर लाए थे उनके साइंटिस्ट साहब, ठीक है। चलिए नाम बताइए उनका, मैंने डिस्कस किया था रिसेंटली, अभी उनकी डेथ भी हुई थी। तो ये चीजें आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो उनको पितामह बोला जाता है, चोर एक तरीके से पितामह बोले जा रहे हैं न्यूक्लियर साइंटिस्ट जो है। हमारे देश में क्या करते हैं हम लोग प्रॉपर अपने आप अपना एक तरीके से नहीं, हमारा जो टैलेंट है देश का वो काम करता है। अभी यहाँ पर चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर जो है ये काशगर से चलता है चाइना के, और हमारी कंट्री का जो बेसिकली एरिया है उससे होता हो जाता है जो कि पाकिस्तान के कंट्रोल में है, और ग्वादर तक पहुंचता है। हमारे द्वारा बोला भी गया था ये हमारा एरिया है, पर लेकिन चाइना जो है वो यहाँ पर इससे में अपना रास्ता बनाकर चला गया। तो ये कई बार इशू देखने को मिलते हैं। अभी जो जिंगजियान वाला रीजन है यहाँ पर प्रोविंस चाइना के अंदर में, वहां पर ह्यूमन राइट का वायलेशन किया जा रहा है। तो यूएसए, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, ये कई सारी कंट्री ऐसी हैं जो कि डिप्लोमेटिक बाइकआउट कर रही है यहाँ पर चाइना के अंदर जो गेम चल रहे हैं, चाइना के ऊपर प्रेशर बनाने के लिए। तो ये बातें आप लोगों को देखने को मिलेगी। बेसिक अगर आगे बातें करें तो यहाँ पर विंटर जो है, यहाँ पर बेसिकली विंटर ओलंपिक इनको बोलते हैं। तो प्रीमियर कॉम्पिटिशन जो स्पोर्ट आप लोगों को देखने को मिलेंगे वो आइस या फिर स्नो में यहाँ पर खेले जाते हैं, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर एवरी 4 ईयर में यहाँ पर आप लोगों को फीचर जो है पार्टिसिपेट करते हुए नजर आते हैं। आइस स्केटिंग होता है, आइस हॉकी होता है, ठीक है, स्काइंग होता है, इसी के साथ में फिगर स्केटिंग होता है। तो कई सारी चीजें यहाँ पर नॉर्मली देखने को मिल जाती है विंटर टाइम में। पहली बार जो विंटर ओलंपिक है यहाँ पर ये नाइन, 1924 में आप लोगों को देखने को मिले थे। और देखिए ये कई बार क्वेश्चन आप लोगों से बन जाएगा इसके बारे में, तो बेसिक इन्फॉर्मेशन जो बता रहा हूँ थोड़ा ध्यान से सुनिएगा।
कंट्रोवर्सी जिस चीज़ के आसपास में तैयार हो जाती है उसके क्वेश्चन बनने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो 1924 में पहली बार जब विंटर ओलंपिक खेले गए, ये आप लोगों को देखने को मिलेंगे सामोनिक फ्रांस के अंदर में, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट मुद्दा आप लोग याद रखिएगा। कुछ और बातें मैं आप लोगों को यहाँ पर बताने वाला हूँ, वो क्या है कि जब बात करें विंटर ओलंपिक में, हालांकि इनिशियली इनको स्टार्ट किया गया था समर ओलंपिक के साथ में 1908 में, यानी कि लंदन के अंदर यहाँ पर इनको स्टार्ट किया गया। 1924 में सेपरेट कर दिया गया यहाँ पर दोनों को और बोला गया विंटर ओलंपिक को इंटरनेशनल विंटर स्पोर्ट वीक के नाम से इनको जाना गया। तो सामोनिक फ्रांस के अंदर में यहाँ पर इनको खेला गया 1924 के अंदर में, ठीक है। इसके चलते यहाँ पर अगर बात करें, दो साल बाद यहाँ पर इंटरनेशनल विंटर जो स्पोर्ट वीक है सामोनिक फ्रांस जो ऑफिशियली इसको फर्स्ट विंटर ओलंपिक गेम के तौर पर रिकॉग्नाइज कर दिया गया कि भाई साहब इसको अलग से हम लोग लेकर चलेंगे, इसको मिक्स नहीं करेंगे जो समर ओलंपिक आप लोगों को अभी रिसेंटली टोक्यो में जापान के अंदर देखने को मिले, तो उसके साथ में मिक्स नहीं करेंगे। जो एडिशन है विंटर ओलंपिक गेम का वो देखने को मिला बीजिंग के अंदर, चाइना के अंदर। बेसिकली यहाँ पर ये फोर्थ फरवरी से लेके ट्वेंटी फरवरी 2022 तक यहाँ पर चलने वाला है। और अभी चाइना के द्वारा कई सारी बदतमीजी भरी स्टेटमेंट भी यहाँ पर दी गई है इसको लेकर। उसमें क्या है कि चाइना ने बोला कि हमारी इतनी स्ट्रॉन्ग पोजीशन है कि कोविड नाइन्टीन अभी दुनिया में से गया भी नहीं है और हम लोगों ने अपने आप को इतना ताकतवर बना लिया कि हम लोग अपनी कंट्री के अंदर गेम बेसिकली खेल पा रहे हैं यहाँ पर ये, और दुनिया है कि आज के डेट में जूझ रही है, अपनी कंट्री में लोगों को खाना तक नहीं खिला पा रही है, समझ रहे हैं। तो ये स्टेटमेंट इन्होंने डायरेक्ट कटाक्ष कर सकते हैं यूएसए के ऊपर। इंडिया जो है वो पार्टिसिपेट कर रहे हैं यहाँ पर, और पहले बार यहाँ पर पार्टिसिपेट किया था हम लोगों ने 1964 में, पर लेकिन अब के जो गेम में हम लोग भी डिप्लोमेटिक बाइकआउट का पार्ट बन चुके हैं। स्टार्टिंग में हम लोग डिप्लोमेटिक बाइकआउट नहीं कर रहे थे, पर लेकिन अभी हम लोग डिप्लोमेटिक बाइकआउट कर रहे हैं। रीजन क्या है, जो यहाँ पर जो टॉर्च बियरर है यहाँ पर वो चाइना के, वो एक वो है बेसिकली चाइना के जो सोल्जर है यहाँ पर, जो कि हमारी कंट्री के साथ में जब झड़प हुई थी, हमारे कई सारे जवान शहीद हुए थे, चाइना के भी कई सारे लोगों की जान गई थी, तो वो पर्टिकुलर पर्सन जो कमांडर है उनको टॉर्च बियरर यहाँ पर बना दिया गया है, उसको एक तरीके से और ज्यादा अप्रिशिएट किया जा रहा है। तो चाइना ऐसी बदतमीजी यहाँ पर काट रहा है, तो हमको भी मौका मिल गया बाइकआउट करने का, तो हम लोगों ने भी बाइकआउट यहाँ पर कर दिया है। हमारे देश का इकलौता प्लेयर यहाँ पर जो पार्टिसिपेट कर रहा है उसका नाम आप लोगों को बताना है और किस गेम से रिलेटेड है ये आप लोगों को बताना है। देखिए यूपीएससी भी अब आप लोगों से शर्माती नहीं है गेम्स से रिलेटेड क्वेश्चन पूछने में, ये अब की बार के प्रीलिम्स में आप लोगों ने देख लिया होगा, तो इसलिए गेम से रिलेटेड चीजें भी आप लोग अपनी तैयार रखिए। क्वेश्चन बन जाए तो फिर ये मत बोलना भाई साहब क्वेश्चन कहाँ से आ गया, तो क्वेश्चन आप लोगों के सामने रहेगा, आप लोग उसको ध्यान से लेकर चलोगे, ठीक है। तो कहीं भी कोई भी कंफ्यूजन आप लोगों को नहीं होना चाहिए, इसलिए डिटेल में मैंने आप लोगों को चीजें बता दी कि माइंड में आप लोगों को इनको लेकर क्लैरिटी रहनी चाहिए, ठीक है। तो ये थी कुछ बातें, I hope कि आप लोग इसको समझोगे और अच्छे से चीजों को लेकर आगे बढ़ोगे। अब जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट जो आर्टिकल आप लोगों के सामने यहाँ पर GS paper two international relation के पॉइंट ऑफ से ये इंपॉर्टेंट आर्टिकल यहाँ पर बन जाता है, दोनों कंट्री के बारे में बात करेंगे। बायलेटरल कंसल्टेशन अभी देखने को मिला है यहाँ पर, जो बेसिकली इंडिया और रशिया को लेकर यहाँ पर अभी न्यू दिल्ली के अंदर में। देखिए रशिया जो है वो यहाँ पर अभी यूएन की प्रेसिडेंसी लेने वाला है फरवरी 2022 में, तो इसके चलते यहाँ पर क्या होगा, रशिया के पास में काफी ज्यादा पावर यहाँ पर रहने वाली है। इंडिया और रशिया जो है वो मिलकर काम करने वाले हैं, क्योंकि यहाँ पर अभी रिसेंटली एक काफी बड़ा मुद्दा चल रहा है कि रशिया जो है वो यूक्रेन को ओवरटेक करने वाला है, यूक्रेन को कैप्चर करने वाला है, क्योंकि यूक्रेन जो है वो नेटो का मेंबर बने, इससे पहले ही रशिया जो है उसको अपने अंडर लेना चाहता है। कल को चलकर अगर नेटो का मेंबर बन गया, नेटो है नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, ये एक मिलिट्री ग्रुप है जिसमें तीस मेंबर आप लोगों को देखने को मिलेंगे। कल को चलकर अगर रसिया इसका पार्ट बन जाता है तो अगर एक मेंबर को भी किसी ने कुछ बोला तो इसका मतलब तीस के तीस मेंबर उसके साथ में लड़ेंगे आकर। तो इससे पहले रसिया चाहता है कि इसको अपना पार्ट बना ले, क्योंकि जब यूएसएसआर हुआ करता था, सोवियत यूनियन जिसको बोलते थे, उस टाइम पर ये यूक्रेन जो था वो रसिया का पार्ट था। पर लेकिन अभी फिलहाल क्या कर रहे हैं वेस्टर्न वर्ल्ड, ये उकसा रहे हैं यूक्रेन को कि चल तू ये कर सकता है, ऐसी कर सकता है, हरकतें करते हैं जब यहाँ पर, तो यहाँ पर ऐसी हरकतें देखने को मिल रही है जिसके चलते रसिया जो है वो टेंशन में आ जाता है। तो फिर रसिया दूसरों को टेंशन देगा जब खुद टेंशन में आएगा, अपने आप थोड़ी ना सारी टेंशन रखनी है। तो अर्लियर ट्वेंटी वन यहाँ पर इंडिया और रसिया की जो मीटिंग हुई थी वो न्यू दिल्ली में हुई थी। याद रखिएगा पहली बार हम लोगों ने रसिया के साथ में टू प्लस टू डायलॉग किया। टू प्लस टू डायलॉग का मतलब क्या होता है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है, थोड़ा सा ध्यान से सुनिएगा। फॉरेन मिनिस्टर और डिफेंस मिनिस्टर दोनों मिलकर काम करते हैं इंडिया और रसिया के, तो ये टू प्लस टू डायलॉग की कैटेगरी में आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो ये आर्टिकल काफी डिटेल में कवर किया गया यहाँ पर हिंदू के अंदर भी और ये Indian Express के अंदर भी कवर किया गया था। कोऑपरेशन के बारे में बात करें यूएन के अंदर मल्टीलेटरल फोरा के बारे में बात करते हैं। देखिए आज की डेट में ना हमारा देश भी एक अपने आप को आजाद परिंदे की तरीके से देखता है। हम लोग पहले से ही क्या करते हैं, नॉन अलाइनमेंट में हम लोग अपना विश्वास रखते हैं। नैम आप लोगों ने सुना होगा, नैम मीटिंग जिसको नॉन अलाइंग मूवमेंट बोलते थे। इसका मतलब क्या था, ना तो हम लोग को यूएसए के अंडर में जाना है, ना तो यूएसए को गुलाम बन के रहना है और ना ही हम लोग को रशिया के गुलाम बन के रहना है। भाई साहब हम पहले से ही आजाद रहे हैं और हम लोग आजाद ही रहेंगे। तो इसके चलते यहाँ पर हम लोगों ने हमेशा बैलेंस बनाने की कोशिश की है। अभी फिलहाल क्या हो गया है, इंडिया जो है थोड़ा सा टिल्टेड हो गया यूएसए की तरफ को, और जो रसिया है वो थोड़ा सा टिल्टेड हो गया यहाँ पर चाइना की तरफ को। और कई सारे लोग तो चाइना का सेकंड पार्ट यूएस रसिया को बोल रहे हैं कि चाइना जो है वो बेसिकली रसिया को सबॉर्डिनेट बना रहा है आज की डेट में। और रसिया ये कभी भी नहीं चाहता है, सब ये चाहता है कि एक मल्टीलेटरल वर्ल्ड रहे, ऐसा नहीं रहे कि कोई एक कंट्री जो है दुनिया को चला रही है। तो इसलिए मल्टीलेटरलिज्म के फील्ड में रसिया और जो इंडिया है वो मिलकर चीजों को सपोर्ट कर रहे हैं। रसिया काफी इंपॉर्टेंट है, उसने हमारा जब हम लोग नॉन परमानेंट मेंबर बने तो काफी ज्यादा सपोर्ट किया हम लोग को, और इसी के साथ में रसिया हमेशा सपोर्ट करता है कि हम लोग परमानेंट मेंबर बन जाए बेसिकली किसके, यूएन के। और इसी के साथ में यहाँ पर जो न्यूक्लियर सप्लायर ग्रुप है, न्यूक्लियर सप्लायर ग्रुप जिसको आप लोग एनएसजी बोलते हैं, उसमें हमेशा चाइना जो है वो हमको एंट्री नहीं करने देता है, हमारी एंट्री को रोकता है यहाँ पर ये। तो इसके बारे में आप लोग याद रख सकते हैं, ये काफी इंपॉर्टेंट ग्रुप है। अगर इसका पार्ट कल को हम लोग बन जाते हैं तो हमको आसानी से न्यूक्लियर वेपन जो हमारे देश में, वेपन नहीं गलत है, ठीक है, बेसिकली वेपन के लिए नहीं, अगर न्यूक्लियर आप लोगों को एनर्जी का यूज करना है उसके लिए बेसिकली बिजली के लिए वो सब चीजें, तो उसमें हम लोग को यहाँ पर काफी ज्यादा सपोर्ट देखने को मिलेगा, ठीक है। ऐसे आप लोग यहाँ पर समझ सकते हैं। अगर इंडिया और रशिया के बारे में बात करें तो दोनों काफी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर यूएन जो यहाँ पर यूएनएससी यानी कि यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में रिफॉर्म के बारे में बात करते हैं तो दोनों कंट्री साथ में रहते हैं। पीस और सिक्योरिटी के बारे में बात करते हैं दोनों कंट्री साथ में रहते हैं। इसी के साथ में दोनों कंट्री एक दूसरे के साथ में ब्रिक में आप लोगों को देखने को मिलेंगे, Brazil, Russia, India, China, South Africa. तो इंडिया और रशिया के रिलेशन अगर लिखने के लिए आ जाए तो ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट आप लोगों के लिए हो सकते हैं यहाँ पर। इसी के साथ में अगर आप लोग बात करें यहाँ पर एट्थ ब्रिक समिट जो कि नाइन सितंबर दो हज़ार इक्कीस में देखने को मिली, तो न्यू दिल्ली डिक्लेरेशन अडॉप्ट किया गया और ये मीटिंग जो है वो इंडिया के अंदर हुई, तो हमारी कंट्री के पास में इसकी प्रेसिडेंसी थी, तो ये भी इंपॉर्टेंट मुद्दा आप लोग समझ सकते हैं, ठीक है। याद रखिएगा प्रेसिडेंसी हमारे देश के पास में, इससे पहले यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिल रहा था यहाँ पर ये सऊदी अरेबिया के पास में थी, ठीक है। तो ये कई सारे मुद्दे हैं जिसके बारे में आप लोग समझ सकते हैं। यहाँ पर 2006 में ये ग्रुप बनाया गया था, तो इंडिया, चाइना, रसिया और साउथ अफ्रीका आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा, साथ में ब्राजील। ओके, तो ये फाउंडर मेंबर है यहाँ पर बेसिकली इसके। देखिए कौन कौन है, चाइना, रसिया, ब्राजील, ठीक है। तो आप लोग को देखने को मिलेंगे ये सारे के सारे। अगर बात करें तो यहाँ पर चाइना, रसिया, ब्राजील और इंडिया ये फाउंडर मेंबर है, ठीक है। इसी के साथ में यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर जो साउथ अफ्रीका है वो बाद में जुड़ा था इसमें। तो ये बेसिक इन्फॉर्मेशन है जो कि आप लोग समझ सकते हैं, कई बार क्वेश्चन बन जाते हैं। काफी अच्छे से काम करते हैं। इंडिया और रशिया के बारे में बात करें तो न्यू डेवलपमेंट बैंक जो है उसको एड्रेस करने के बारे में बात करें, कोविड नाइन्टीन के पेंडेमिक के बारे में बात करें तो एक मल्टीलेटरल वर्ल्ड के बारे में बात करते हैं। इंडिया और रशिया शंघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन के भी मेंबर हैं, जो कि एक तरीके से एशिया का नेटो बोला जाता है कि ये एशिया का नेटो है। और न्यू डेवलपमेंट बैंक जो है ये काफी इंपॉर्टेंट बैंक है, इसको कई बार आप लोगों ने सुना होगा। इसी बैंक को हम लोग ब्रिक बैंक के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। तो शंघाई के अंदर इसका हेडक्वार्टर आप लोगों को देखने को मिलेगा, ब्रिक कंट्री के द्वारा इसको बनाया गया था। तो ये भी काफी एक इंपॉर्टेंट चीज है जो कि हम लोग मिलकर काम करते हैं इसमें। तो ऐसी ऐसी चीजें हैं जिसमें हम लोग अच्छे से काम कर रहे हैं, ठीक है। इसी के साथ में अगर आप लोग आगे बढ़ेंगे तो आप लोगों को देखने को मिलेगा इंडिया और रशिया जो है वो चाहते हैं, कोऑपरेट करते हैं कि टेररिज्म को, एक्सट्रीमिज्म को, ड्रग ट्रैफिकिंग, क्रॉस बॉर्डर जो भी ऑर्गेनाइज क्राइम है उन सबको रोका जा सके। और इसी के चलते यहाँ पर शंघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन का जो रीजनल एंटी टेररिस्ट स्ट्रक्चर है उसमें भी हम लोग दोनों मिलकर काम करते हैं। और जी ट्वेंटी में भी इंडिया और रशिया जो है वो मिलकर काम कर रहे हैं। और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाएगा, जी ट्वेंटी की मीटिंग दो हज़ार तेईस में यानी कि नेक्स्ट ईयर जो रहने वाली है वो इंडिया के हाथ में रहने वाली है। तो इससे पहले यहाँ पर दो कंट्री के अगर बात करें, अभी फिलहाल किसके हाथ में है यहाँ पर ये, ये आप लोगों को बताना है, ठीक है। ये कई बार आप लोगों से क्वेश्चन भी पूछ ले जाते हैं, अभी फिलहाल किसके हाथ में है ये आप लोगों को यहाँ पर बताना है। तो कहने का मतलब ये कि इंडिया जो है यहाँ पर वो भी कहीं ना कहीं यहाँ पर रशिया को सपोर्ट कर रहा है। जब यहाँ पर यूक्रेन की टेंशन के बारे में बात करें, दोनों मिलकर तो काम कर ही रहे हैं यहाँ पर। तो इंडिया का स्टैंड जो है रशिया और यूक्रेन के रिलेशन पर टेंशन पर यहाँ पर, तो यूएन सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर जो मीटिंग हुई रिसेंटली अभी यूक्रेन को लेकर, इंडिया ने क्या किया यहाँ पर डीएक्सलेट करना चाहता है टेंशन जो है वो दोनों एक दूसरे के बीच में टेंशन न रहे, और इंडिया हमेशा चाहता है शांति बनाकर यहाँ पर चले, ठीक है। तो इंडिया क्या करता है, कई बार यहाँ पर एब्सटेन हो जाता है और मैक्सिमम टाइम आप लोगों को रशिया को सपोर्ट करता हुआ नजर आएगा जब भी हम लोग बात करें। और अगर पब्लिकली बोलने वाली बात आती है तो हम लोग बोलते ही नहीं, हम लोग चुप रहते हैं, ठीक है। या तो एब्सटेन कर देते हैं या फिर चुप रहते हैं, ज्यादा हम लोग कमेंटबाजी इनके ऊपर नहीं करते हैं, क्योंकि हम लोग नहीं चाहते कि कल को चलकर कोई भी ऐसा इशू बने जिससे और दिक्कतें यहाँ पर निकल कर आए, ठीक है। तो ये बेसिक चीजें देखने को मिलेगी। और हम लोग क्या चाहते हैं हमेशा, एक मिन्स्क एग्रीमेंट है जिसके बारे में आप लोग याद रखिएगा, 2014 में यहाँ पर साइन किया गया था, ठीक है, जो कि यहाँ पर 2014 में साइन किया गया था। ये क्या करता है, ये सपोर्ट करता है इंडिया की हम लोग इसको बेसिकली इसको फॉलो करें, क्योंकि ये सीज फायर के बारे में बात करता है और नॉर्मलसी बनाने के बारे में बात करते हैं। इसके चलते यहाँ पर डिस्कशन किया गया था रसिया, यूक्रेन, जर्मनी, फ्रांस, इनके सबके द्वारा मिलकर, ताकि क्रीमिया वाले रीजन को कैसे यहाँ पर प्रॉपर शांत रखना है और कैसे बैलेंस बनाकर वहां पर चलना है, ठीक है। इंडिया जो है वो यहाँ पर एक तरीके से काफी एक डिप्लोमेटिक वे में काम करते हैं, यहाँ पर ज्यादा तोड़ नहीं करता है। क्यों? क्योंकि रसिया और इसी के साथ में यूएसए के बीच में बैलेंस बनाकर इंडिया को चलना होता है, ठीक है। अगर बात करें इंडिया का जो कंसर्न है वो सिक्योरिटी ऑफ मोर देन जो 20,000 इंडियन जो नेशनल है आज के डेट में स्टूडेंट जो कि यूक्रेन के अंदर रह रहे हैं, तो इसलिए हम लोग ज्यादा कुछ नहीं बोलते हैं क्योंकि बहुत सारे लोग हमारे आज के डेट में यूक्रेन के अंदर भी आप लोग को देखने को मिलेंगे।
तो ये बेसिक मुद्दा है जिसके चलते हम लोग बैलेंस बनाकर चलते हैं। देखिए कभी भी हम लोग किसी के अंडर में काम नहीं करते हैं, अपनी खुद की इंडिपेंडेंसी पर हम लोग डिसीजन लेते हैं। एस फोर हंड्रेड रशिया से खरीद रहे हैं, यूएसए चिल्ला चिल्ला कर चला गया, काटसा लगा देंगे, कास्टर लगा देंगे, तुमको लगाना है लगा लो, हमने खरीद लिया, ठीक है, ये देखने को मिलेगा। तो हम लोग इंडिपेंडेंट रीजन में इंडिपेंडेंट अपने डिसीजन लेते हैं। एक सम, हम लोग अपनी नहीं कहते एक सेक, हम लोग अपने खुद की अपने डिसीजन लेते हैं, तो हम लोग अपने दिखाते हैं कि हम लोग अपने आप में ही अपने एक अप टू द मार्क है, ऐसा नहीं कि तुम्हारे हिसाब से काम करेंगे, ठीक है। तो ये था टोटल डिस्कशन। वीडियो को आप लोग सपोर्ट कर कर बता सकते हैं कैसा लगता है आप लोगों को ये वीडियो, जिसके चलते और अच्छे लेवल पर चीज़ें जो है अपडेट की जा सके इसके अंदर। आने वाले टाइम में मैंने बोला था कुछ और चीज़ें इसके अंदर चेंज करूंगा, तो देखिएगा आप लोग काफ़ी ज़्यादा फायदा, बेसिक चीज़ें और ज़्यादा बताऊंगा ताकि जो प्रीलिम्स वगैरह के अंदर भी आप लोगों को फायदा देखने को मिले, ठीक है। जैसे कि बहुत सारी चीज़ें मैं आप लोगों को ऑलरेडी बताता हुआ चलता हूँ। तो विंटर ओलंपिक के बारे में हम लोगों ने काफ़ी बातें जानी, बेसिक चीज़ें थी, कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। केरला के अंदर यहाँ पर ग्राफीन को लेकर प्लांट लगाया जा रहा है, उसके बारे में हम लोगों ने बातें की, कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। रसिया और इंडिया के रिलेशन के बारे में और ये सब बातें मैंने आप लोगों से डिस्कस की डिटेल में, तो डिटेल में बातें की। इसी के साथ में इंडिया और पाकिस्तान के रिलेशन के बारे में हम लोगों ने बातें की काफी अच्छे से। यहाँ पर हम लोगों ने नेक्स्ट यहाँ पर बात की फेड रिजर्व के मूव के बाद में इंडिया के ऊपर क्या इंपैक्ट पड़ा। ब्रह्मोस मिसाइल के बारे में मैंने आप लोगों से डिटेल में डिस्कस किया काफी अच्छे से। तो सारे कंफ्यूजन अब आप लोगों के दूर हो जाने चाहिए। ये क्वेश्चन आप लोगों को इनके आंसर दीजिए। अगर बात करें यहाँ पर वंडर मटेरियल किसको बुलाता है, ये आप लोगों को बताना है। इंडिया जो है कब से पार्टिसिपेट करने स्टार्ट किया विंटर ओलंपिक में, ये बताना है। कौन सी स्टेट गवर्नमेंट जो है वो ग्राफीन के ऊपर काम कर रही है, ये बताना है। मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर के बारे में यहाँ पर बात की जा रही है, तो आप लोगों को बताना है कि ज्वाइंट प्रोटोकॉल क्या थी रिलीजन के बारे में इंडिया और पाकिस्तान के। इसी के साथ में रसिया जो है वो एज्यूम कर चुका है प्रेसिडेंसी यहाँ पर बेसिकली फरवरी के महीने में, ये आप लोगों को पता है। तो इसके चलते यहाँ पर अभी किस साल की बात की जा रही है, हालांकि बता दिया मैंने अभी। ब्रह्मोस के साथ ब्रह्मोस मिसाइल बनाई जा रही है यहाँ पर, तो कौन सी कंट्री ने अभी खरीदने की बात की है, ब्रह्मोस दो रिवर के नाम पर कौन सा है और फेड रिजर्व किस कंट्री का बैंक है। पार्टिसिपेट करिए, अच्छे से आंसर दीजिए, आप लोग समझदार बच्चे हैं, अच्छे से जानते हैं सारे आंसर देने अच्छे से। और मॉर्निंग में जो उठ रहा है वो अपना शेड्यूल को फॉलो करते रहो भाई साहब, ठीक है। जिंदगी में ना अपने आप को एक पैटर्न में डाल लो, उसके बाद में जिंदगी में कभी दिक्कत नहीं रहेगी। और अपना जो भी पैटर्न होता है उसको फॉलो किया करो। कई सारे बच्चे आकर लिखते हैं good morning sir, good afternoon sir, ठीक है। कई सारे बच्चे बोलते हैं गुड मॉर्निंग गुड आफ्टरनून क्यों लिख रहे हो यार, अगर किसी को अच्छा लग रहा है तो लिखने दो ना, आप लोगों को क्या चिंता हो रही है। वो अपनी प्रेजेंस दिखाना चाहते हैं। कई सारे बच्चे आकर प्रेजेंट सर लिखते हैं, ठीक है। कई सारे बच्चे लिखते हैं कौन से नंबर पर उनके द्वारा वीडियो को लाइक किया गया, कौन से नंबर का कमेंट है, ऐसे भी रहते हैं। तो ये देखिए सबकी अंदर की खुशी है, अगर किसी को कोई काम करने से खुशी मिल रही है तो उसको अप्रिशिएट किया करो, ठीक है। बल्कि मैं तो ये कहूंगा आप लोग गुड मॉर्निंग गुड आफ्टरनून के साथ में अगर एक क्वेश्चन भी पोस्ट कर दें तो और अच्छा रहेगा, ताकि एक दूसरे से आप लोग डिस्कशन भी कर सकें। प्रोडक्टिव बनाओ चीजों को, पर लेकिन एक दूसरे का पैर मत खींचो, ठीक है। वो कूप मेंढक मत बनो, जिसको जो अच्छा लग रहा है उसको करने दो, उसकी जिंदगी है, ठीक है। तो प्रोडक्टिविटी अगर लेकर आओगे थोड़ा सा और ज्यादा तो अच्छा लगेगा। वर्ल्ड कैंसर डे के बारे में बात की जा रही है तो थीम क्या है ये आप लोगों को बताना है। देखिए कई सारे बच्चे ना कमेंट भी नहीं करते हैं, कम से कम अगर कोई गुड आफ्टरनून गुड इवनिंग लिख रहा है कम से कम वो कमेंट तो कर रहे हैं, तो ये भी बड़ी बात होती है अपने आप में, समझो इस चीज को थोड़ा सा आप लोग। अगर बात करें नेग्लेक्टेड ट्रॉपिकल डिजीज के बारे में आप लोगों से बात की थी यहाँ पर, तो इसके बारे में बताना था कि कौन सी असेंबली कब हुई थी जब यहाँ पर इसको डे को डिक्लेयर किया गया। प्रपोजल के बारे में बात आप लोगों को बताना था किसके द्वारा दिया गया था नेग्लेक्टेड ट्रॉपिकल डिजीज के बारे में। रेपो रेट नॉर्मलाइजेशन के बारे में बात की थी तो किसके द्वारा यहाँ पर इसके बारे में बात की गई। इसी के साथ में कौन सा यहाँ पर रेट है जो कि RBI को यहाँ पर बात करता है, अगर कमर्शियल बैंक के पास में पैसा कम रहता है तो इसको इस हिसाब से वो काम कर सकते हैं। चिना केसवा के बारे में बात की थी तो इसका मतलब क्या होता है ये आप लोग को बताना था। कौन सा नेशनल पार्क जो है मिक्स्ड हेरिटेज साइट के अंदर में आता है ये आप लोग को बताना था। बैड बैंक किसके द्वारा प्रपोजल दिया गया था बेसिकली ये आप अप्रूवल दिया जाना चाहिए था ये आप लोग को बताना था, जो कि पेंडिंग पड़ा हुआ है अभी। एनएआरसीएल क्या है ये आप लोग को बताना था, ठीक है। तो क्वेश्चन के आंसर देख लेते हैं। यहाँ पर थीम क्या थी यहाँ पर 2022 से लेकर 2024 तक रहने वाली है, क्लोज द केयर गैप, ये थे इसकी थीम बेसिकली, ठीक है। सेवेंटी फोर्थ वर्ल्ड हेल्थ असेंबली है ये याद रखिएगा 2021 इसके बारे में। यूनाइटेड अरब एमिरेट्स के बारे में आप लोग याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है यहाँ पर, जिसके द्वारा प्रपोजल दिया गया था कि नेग्लेक्टेड ट्रॉपिकल डिजीज के ऊपर फोकस किया जा सके। इसी के साथ में यहाँ पर बात करें तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया है हमारे देश का, जो कि बेसिकली यहाँ पर बात कर रहा है कि रिवर्स नॉर्मलाइजेशन के बारे में, ठीक है, जो कि यहाँ पर इंप्लीमेंट करना चाहिए। रेपो रेट वो रेट है जिससे जो कमर्शियल बैंक है वो पैसा लेते हैं रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से, ठीक है। और रिवर्स रेपो में उल्टा होता है कि यहाँ पर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया इनसे पैसा खींचता है, ठीक है। अगर बात करें यहाँ पर चेना का मतलब होता है ब्यूटीफुल और विष्णु यानी कि केशवा, ठीक है, तो केशव आप लोग बोल सकते हैं। कंचनजंगा नेशनल पार्क है अकेली बेसिकली हमारी कंट्री में, जिसको बोलते हैं आप लोग मिक्स्ड हेरिटेज साइट। बाकी टोटल कितनी हेरिटेज साइट है ये आप लोग, टोटल कितनी साइट्स हैं यहाँ पर यूनेस्को से रिलेटेड ये आप लोग बता सकते हैं। अगर बात करें रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के बारे में आप लोग याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन कई बार बन जाता है। ये बैड बैंक के बारे में अप्रूवल भी पेंडिंग लिए बैठा है। नेशनल एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी जो है इसके बारे में याद रखिएगा, ये बेसिकली 51% यहाँ पर शेयर आप लोगों को पब्लिक सेक्टर बैंक के देखने को मिलेंगे, जिसका एनपीए खरीदेगा। डिटेल में कल डिस्कस किया था, कंफ्यूजन आप लोगों को नहीं होना चाहिए, अगर होगा तो बताना, दूर कर दिया जाएगा। I hope कि आप लोग के माइंड में क्लैरिटी आई होगी। सिलेबस वाली वीडियो आप लोग जरूर देखिएगा, क्योंकि यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आप लोगों को पता होना चाहिए कम से कम उसके बारे में, ठीक है। डिटेल में डिस्कस किया है, टेलीग्राम से जाकर पीडीएफ डाउनलोड कर लेना, सारी पीडीएफ इकट्ठे मिल जाती है। और मॉर्निंग में कौन कौन साथ में मिलने वाला है वो बताइए, तो हाउस द जोश, और मॉर्निंग में कौन मिलने वाला है जरूर बताइए कमेंट बॉक्स में। तो नेक्स्ट लेक्चर में मिलता हूं, तब तक अपना ध्यान रखिए, बड़ों को नमस्ते, छोटों को प्यार, छोटी सी लाइफ एंजॉय करार। मिलता हूं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद। और हाँ, मौज लो रोज लो, नहीं मिले तो खोज लो।